नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel novels in audio dot Gaurav में। मित्रों, गुलशन नंदा जी की जितनी तारीफ की जाए उतना ही कम है। गुलशन नंदा जी का कोई भी उपन्यास आप आंख बंद के पढ़ सकते हैं या सुन सकते हैं, आपका समय बिल्कुल भी खराब नहीं होगा। और इसीलिए हमने रोमांटिक उपन्यासकार गुलशन नंदा जी के कुछ उपन्यास आपके सामने प्रस्तुत किए जो आपने बहुत ही पसंद किए, जैसे सांवली रात, भंवर, पीले फूल, मैली चांदनी, माधवी और पतिता। यदि आपने ये सारे उपन्यास नहीं सुने हैं तो इनको सुन डालिए। और आज आपके सामने प्रस्तुत है गुलशन नंदा जी का बेहद चर्चित और पॉपुलर उपन्यास कटी पतंग का पहला भाग। कटी पतंग बड़ी ही विचित्र और नाजुक परिस्थितियों में घिरी एक सुंदर युवती की कहानी है, जिसके बारे में स्वयं लेखक का कहना है कि यदि इसे एक बार आप शुरू करें तो आप इसे समाप्त किए बिना नहीं रह सकते। तो प्रस्तुत है कटी पतंग का पहला भाग, अध्याय एक। थोड़ी सी बस और दो घूंट। ऊँ हूँ, ज्यादा ना सताओ बनवारी, जिद ना करो शबनम, देखो ना गले की सारी रगें सूख रही हैं, पूरे बदन में खलबली सी मच रही है। आग से आग नहीं लगेगी तो और क्या होगा। अच्छा मैं चली। शिब्बू, मेरी शिब्बू, रूठ गई क्या? जब तुम अपनी शबनम को आग के पास रखोगे तो तो उसका विनाश होगा ही। शबनम की इस भावात्मक बात पर बनवारी हंस पड़ा। उसने उसे खींचकर बिस्तर पर डाल दिया और गुदगुदाने लगा। वह बेचारी फुसफुसी सी हंसी के साथ बिस्तर में मचल कर रह गई। कुछ अधिक तंग करने पर अपने आप को छुड़ाने के लिए बनवारी की नंगी पीठ में काट लिया। बनवारी की हंसी एक हल्की सी कराह में बदल कर रह गई। कमरे के अंधेरे में इन खुसर फुसर की आवाज़ों को सहसा किसी आहट ने दबा दिया। उखड़ी हुई सांसें कुछ क्षण के लिए रुक गईं। लकड़ी की सीढ़ियों से किसी के कदमों की चाप उस कमरे की ओर बढ़ती आ रही थी। फिर दरवाजे पर दस्तक हुई। बनवारी और शबनम के शरीर को जैसे किसी विद्युत तरंग ने छू दिया। वे तड़प कर एक दूसरे से और भी सट गए। शबनम ने उखड़ी हुई आवाज में पूछा, इतनी रात गए कौन होगा? इतने में दोबारा दस्तक हुई। बनवारी ने बत्ती जला दी। क्राउन होटल का वह अस्त व्यस्त और गंदा सा कमरा चमक उठा। शबनम उछलकर अलग हो गई। अपने उतरे हुए कपड़ों से अपना नंगा तन ढांपते हुए वह बालकनी में खुलने वाले दरवाजे के साथ चिपककर जा खड़ी हुई और तेजी से दरवाजे पर टंगे पर्दे को खींचकर अपने आप को छिपा लिया। बनवारी ने शराब की बोतल को, जिसमें कुछ बूंदें अब भी बची हुई थीं, पांव से धकेलकर चारपाई के नीचे कर दिया। घबराकर उसने दरवाजे की ओर देखा और बिस्तर से उठकर उसे खोलने के लिए बढ़ा। एक बार पलटकर उसने उस गंदे पर्दे की ओर भी देख लिया जिसके पीछे शबनम छिपी खड़ी थी और फिर कांपते हाथों से दरवाज़ा खोल दिया। किवाड़ खुलते ही उसके मुंह से एक दबी दबी सी चीख निकल गई। चेहरे का रंग उड़ गया। उसके सामने दुशाला ओढ़े अंजना खड़ी थी। उखड़े हुए सांसों को संभालते हुए वह अभी कुछ पूछने ही जा रहा था कि अंजना कमरे के भीतर चली आई और बोली, मैं आ गई बनवारी। उसने एक और अपना अटैची केस रखा और पलटकर किवाड़ बंद कर दिए। बनवारी फटी फटी निगाहों से उसे देख रहा था। लेकिन तुम्हारी तो आज शादी होने वाली थी, बनवारी ने प्रश्न किया। हूँ, होने वाली थी, लेकिन हुई नहीं। क्यों? मैंने लोक लाज के सारे बंधन तोड़ दिए। कैसे? लगन मंडप में बैठने से पहले ही मैं घर से भाग आई। यह तुमने अच्छा नहीं किया अंजू। और कोई रास्ता भी तो नहीं था बनवारी, अपनी मोहब्बत की लौ को बचाने का। कायर ही भावुकता का सहारा लेते हैं अंजना। यह आज कैसी कैसी बहकी बातें करने लगे। पहले तो कभी तुम ऐसी बातें नहीं करते थे। यह कहते हुए उसने अपने कंधों से दुशाला उतारकर एक ओर रख दिया और बनवारी के पास आ गई। जो ही मेज पर पड़े शराब के खाली गिलास पर उसकी नज़र पड़ी, बनवारी उसके भावों को ताड़ गया, तुरंत बोल उठा, बैठा पी रहा था अपना गम मिटाने के लिए। अब मैं आ गई बनवारी, अब तुम्हें इन झूठे सहारों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं दूँगी सहारा अपनी इन बाहों का। अब मैं तुम्हारे मुद्दतों के इंतज़ार की बेचैनी को अपने गले लगा लूँगी। लेकिन अंजू, यह ज़िंदगी की सच्चाई नहीं है, यह तो उन्माद है। मेरी मजबूरियों का मजाक ना उड़ाओ, लौट जाओ। यह यह तुम यह तुम क्या कह रहे हो? हाँ अंजू, इसी में हम दोनों की भलाई है। तुम्हारी इज्जत और मेरी मजबूरियाँ जीवन के दौराहे पर खड़ी हैं। अब उनका इम्तिहान मत लो। मैं उन मजबूरियों को भी गले लगाऊँगी बनवारी, जिस हाल में रखोगे उसी में रहूँगी। हमने मोहब्बत से ही तो जीना सीखा है, उसी को ठुकरा दिया तो मेरी इज्जत और तुम्हारी मजबूरियाँ मौत की परछाइयाँ बनकर रह जाएँगी। बनवारी ने पलटकर उसकी आंखों में झांका। उन शरबती आंखों में भय की जगह सैकड़ों सितारे झिलमिला रहे थे। वह लोकलाज त्याग कर एक भविष्य की आशा लिए उसके सामने आ खड़ी हुई थी। आज बनवारी उन नज़रों का सामना नहीं कर सका। उसका सिर झुक गया। अपनी झेप मिटाने के लिए उसने झुककर वह बोतल निकाली जिसमें अभी तक शराब के एक दो घूंट बचे हुए थे। उन्हें उस खाली गिलास में डालकर वह एक ही सांस में पी गया। अंजना उसकी चुप्पी को समझ नहीं सकी। उसने बनवारी के कंधे का सहारा लेने की कोशिश की तो बनवारी ने उसके गाल पर चुटकी लेते हुए मुस्कुराकर कहा, कितनी भोली हो तुम। अंजना कुछ समझ न सकी। उसने अपने मेहंदी लगे हाथों को उसके सामने फैला दिया और बोली, बनवारी, यह देखो मेरे हाथों की मेहंदी जो मेरे भाग्य की रेखाओं को मिटा ना सकी। लेकिन अब यह तुम्हारी आशाओं को जरूर मिटा देगी अंजू। बनवारी, मुझे आशा नहीं थी अंजू कि तुम मेरे मजाक को इतनी संजीदगी से लोगी। मुझे समझे बिना वह कदम उठा लोगी जो तुम्हें कहीं का नहीं रखेगा। आज तो तुम सचमुच बहक गए हो, तुमने ज़्यादा पी ली है। उसने बनवारी के हाथ से खाली गिलास ले लिया और उसे अपने हाथों में थामे थामे फिर बोली, मेरे प्यार का इम्तिहान मत लो बनवारी, मुझे अपनी मजबूत बाहों का सहारा दो। अब मुझमें बहस की ताकत नहीं रही। देखो बनवारी, विरह के दुख ने मेरा अंग अंग तोड़कर रख दिया है। यह कहते हुए उसने बनवारी के गले में बाहें डाल दी। बनवारी ने उसकी बाहों को गले से हटाकर झटक दिया और बोला, लौट जाओ अंजू, जिस प्यार का नाम लेकर तुम मेरा बोझ बनना चाहती हो, मैं अभी उस योग्य नहीं। अगर तुम्हारे दिल में प्यार का आदर होता तो तुम सगाई से पहले ही अपने मामा को अपने निश्चय से सूचित कर देती।
तुम्हें मालूम तो है कि मैंने कई बार उनसे कहने की कोशिश की, लेकिन साहस नहीं हुआ। तो आज घर से भागकर तुमने उनकी कौन सी इज्जत बढ़ाई है? इससे तो यही अच्छा था कि उन्हें साफ साफ अपना फैसला सुना देती, भरी बिरादरी में अपने प्रेम को स्वीकार कर लेती। इससे बड़ी बदनामी होती, मामा के घराने की ना, तुम्हारे प्यार की तो नहीं होती। तो अब क्या फैसला है तुम्हारा? चुपचाप घर लौट जाओ, कहीं ऐसा ना हो तुम्हारी यह हरकत देखकर मामा तुम्हें तुम्हारी जायदाद से वंचित कर दें, तुम्हारे वे अधिकार छीन लें जो हमारे नए जीवन की बुनियाद बन सकते हैं। हूँ, अब समझी, तुम्हें मेरी मोहब्बत से ज़्यादा मेरी दौलत का ख्याल है। अंजना की विचारधारा बदल गई। वह प्यार के घेरे से निकलकर जीवन के यथार्थ को समझने का प्रयास करने लगी। नहीं अंजू, मुझे गलत मत समझो, मैं ज़्यादा पीरी से सचमुच बहक गया हूँ। मेरा मतलब तुम्हारी दौलत से नहीं था, बल्कि तुम्हारे अधिकारों से था। अपने अधिकारों के लिए लड़ना हम सबका कर्तव्य है। कहीं ऐसा तो नहीं अंजू कि तुम्हारा मामा तुम्हारा ब्याह करके तुम्हारी जायदाद हजम करने की फिक्र में हो। वह बोला जा रहा था, लेकिन अंजना की परेशान निगाहें दूसरी ओर लगी हुई थीं। वह पर्दे के पीछे छिपी लड़की के सफ़ेद पैरों को निहार रही थी जो पर्दे में छिप न सके थे। वह धीरे धीरे पर्दे की ओर बढ़ने लगी। बनवारी अंजना का इरादा भांप गया। उसने उसकी निगाहों से आग बरसती देख ली जो पल भर में सब कुछ जलाकर राख कर देने वाली थी। अभी वह कुछ कहने ही जा रहा था कि अंजना ने लपक कर उस पर्दे को खींच लिया। अधरंगी शबनम को वहां खड़ी देखकर उसके हृदय को एक धक्का सा लगा और क्षण भर के लिए उसे ऐसा महसूस हुआ मानो उसके शरीर में एक भूचाल आ गया हो। इधर शबनम पानी पानी हो गई और उसने अपने हाथों में पकड़े हुए कपड़े में अपना मुंह छुपा लिया। अंजना ने उन्हीं घातक नज़रों से बनवारी की ओर देखा जो बुत बना उसे निहार रहा था। अपनी सफाई में कुछ कहने के लिए उसके ओठ खुले ही थे कि अंजना ने गालियों की बौछार कर दी और अंत में अपने बिफरे हुए सांसों से वह केवल इतना ही कह सकी, काश तुम्हारे चेहरे का नकाब एक दिन पहले हट जाता। और वह तड़पकर बाहर जाने के लिए पलटी। बनवारी ने उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन कंधा झटक कर वह बड़ी तेजी से सीढ़ियां उतर गई। बनवारी के पांव तले जमीन खिसक गई। उसकी मुद्रा गंभीर हो गई। वह रेंगता हुआ सा खिड़की के पास चला आया। पट खोलकर नीचे झांका तो अंजना टैक्सी में बैठकर जा रही थी। सहसा किसी का कोमल हाथ उसके कंधे पर आया। वह शबनम थी जिसने बनवारी के पास आकर उसके मुर्दा शरीर में पुनः जाल डालने का प्रयास किया था। शबनम ने अलमारी से दूसरी बोतल निकाली और एक डबल पैग उसके आगे कर दिया। बनवारी ने मुड़कर शबनम की ओर देखा जिसके ओठों पर चंचल मुस्कुराहट नाच रही थी। लो, दो घूंट और लो, पहला नशा तो हिरन हो गया होगा। बनवारी ने मुस्कुराकर उसके गाल पर चुटकी काट ली और दूसरे ही क्षण गिलास में झलकती हुई सुरा को कंठ में उड़ेल लिया। लो, आज से उसका नाम अपनी डायरी में से निकाल दो। शबनम ने गिलास में दूसरा पैग बनाकर बनवारी को देते हुए कहा, नहीं शिब्बू, उसका मेरी ज़िंदगी में से निकल जाना इतना आसान नहीं है। बस इसी एक बात की तुम में कमी है बनवारी, तुम कभी अपनी हार नहीं मानते। पैसा पैसा, हर वक्त पैसे की धुन। वह बेचारी मोहब्बत का सहारा लेने आई थी और तुमने उसे ठुकरा दिया। एक दिन तुम भी पछताओगे जब तुम्हारी जवानी दगा दे जाएगी, समझे? और तब तब सच्चा प्यार ही तुम्हारा साथ देगा। शिब्बू, वह जोर से चिल्ला उठा और उसने शराब का भरा ग्लास दीवार पर दे मारा। शीशा चूर चूर हो गया, ठीक उसी तरह जिस तरह आज बनवारी के इरादे चूर चूर हो गए थे। इस धमाके के बाद कमरे में फिर सन्नाटा छा गया, लेकिन इस सन्नाटे ने बनवारी के मन मस्तिष्क में एक उत्तेजना भर दी। बनवारी सत्य से सामना ना कर सका। शबनम चुपचाप अंधेरे में खिसक कर एक कोने में जा दुबकी और वह खिड़की के पास खड़ा हुआ दूर फैक्ट्री की उस चिमनी को देखता रहा जिसमें से काला काला धुआं निकलकर स्वच्छ आकाश को गंदला कर रहा था। अध्याय दो। सरदार जी, जरा जल्दी और तेज, मैं आपको इनाम दूंगी। अंजना बड़े उत्तेजित भाव से बौखलाई हुई सी बार बार इन्हीं शब्दों को दोहराती और ज्यों ज्यों ये शब्द सरदार जी के कानों में गूंजते वे टैक्सी की चाल तेज कर देते और क्षण भर के लिए अंजना के दिल की तेज धड़कन टैक्सी की उस तेज चाल में गुम होकर रह जाती। उसे अपने घर पहुंचने की बड़ी जल्दी थी। उसकी निगाहें उस पथरीली सड़क पर लगी हुई थीं जिसे टैक्सी बड़ी तीव्र गति से चीरती चली जा रही थी। अंजना को पूरा विश्वास था कि वह लग्न मंडप में शादी की घड़ी से पहले ही पहुंच जाएगी और यूं अपने मामा की इज्जत पर आंच नहीं आने देगी। सरदार जी ने टैक्सी की गति और तेज कर दी, जैसे वे बिना बताए ही लड़की की भावनाओं को समझ गए थे और उसकी सफलता का सेहरा अपने सिर लेना चाहते थे। वे सामने लगे आईने में बार बार झांक कर अंजना का चेहरा देख रहे थे, जिस पर रह रहकर एक रंग आता था और दूसरा जाता था। उसकी इस घबराहट के पीछे ना जाने कितनी अभिलाषाएं छिपी थीं। अकस्मात टैक्सी में जैसे भूचाल आ गया। वह सड़क के बीचों बीच बुरी तरह उछलने लगी। सरदार जी ने बड़ी मुश्किल से चाल धीमी की, लेकिन इससे पहले कि अंजना इस गड़बड़ी के बारे में उनसे कुछ पूछती, टैक्सी सड़क से उतरकर एक पेड़ से टकराकर रुक गई। एक जोरदार झटका खाकर जब अंजना संभली तो टैक्सी ड्राइवर की बात ने उसकी आशाओं पर पानी फेर दिया। टैक्सी का पहिया बिल्कुल बैठ गया था और इंजन से भाप निकल निकल कर इधर उधर बह रही थी। कितनी देर लगेगी सरदार जी? कम से कम आधा घंटा। आपने तो मेरा सब कुछ खत्म कर दिया। वाह, गुरु की मर्जी बीवी, तेरी बात विच आके तो मैंने अपनी टैक्सी का सत्यानाश कर लिया। अंजना ने और अधिक बात बढ़ाना उचित नहीं समझा और चुपचाप सड़क के किनारे वाली पुलिया पर बैठ गई। सरदार जी पहिया बदलने लगे और वह वहीं बैठी सड़क की वीरानी निहारती रही। उसकी ज़िंदगी में अचानक एक तूफान आ गया था। होनी जो भी रंग लाने वाली थी उसकी जिम्मेदार वह खुद थी। आज अगर उसने अपने मामा की बात मानकर अपने झूठे प्यार को निछावर कर दिया होता तो उसे इस अग्नि परीक्षा में से ना गुजरना पड़ता। परिस्थितियों ने एक अनोखा मोड़ ले लिया था। उसकी जरा सी नासमझी ने उसकी ज़िंदगी को एक विचित्र मोड़ पर लाकर खड़ा कर दिया था। अब केवल एक हल्की सी आशा रह गई थी। वह थी संभावना मात्र कि शायद उसका जीवन नष्ट होने से बच जाए। इसके लिए वह मन ही मन भगवान से विनती कर रही थी और उसे पूरा विश्वास था कि भगवान उसकी भूल चूक का इतना कठोर दंड नहीं देगा। लेकिन लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसके भाग्य और साहस दोनों ने अंतिम समय पर उसे धोखा दे दिया। उसकी आशाओं पर दुर्भाग्य की छाया पड़ गई। जब वह अपने घर पहुँची तो शादी की रोशनियाँ बुझ चुकी थीं। लग्न मंडप की बुनियाद उखड़ गई थी। हवन कुंड की राख अपने आंचल में अंगारे छिपाई हुई थी, जिसने उसके जीवन के सुख को सदा के लिए सुलगा के रख दिया था। उसका उखड़ा हुआ सांस वहीं रुक गया और वह एक हारे हुए खिलाड़ी की तरह उस मंडप को निहारने लगी, जहाँ से उसका दूल्हा वापस चला गया था। उसने अपनी बर्बादी पर चीखना चाहा, लेकिन उसका गला रुध चुका था। घर के सन्नाटे और चारों ओर छाए अंधेरे ने वातावरण को भयानक बना रखा था। वह हवेली जो गंगापुर की सबसे ऊँची हवेली थी और जिस पर उसके पुरखों की इज़्ज़त के झंडे गड़े हुए थे, आज उसकी दीवारें गिरती दिखाई दे रही थीं। अंधेरे में टटोलती हुई वह उस जीने की ओर बढ़ी जो पिछवाड़े से उसके कमरे तक जाता था। उसने पाँव से जूती उतारकर एक ओर फेंक दी और दबे पाँव अपने कमरे की ओर बढ़ी। उसके कमरे में भी लगभग अंधेरा था, लेकिन आतिशदान की आग की हल्की सी रोशनी थी। धीरे से किवाड़ सरकाकर वह अंदर आ गई और फिर दरवाज़ा भेड़कर पलटी ही थी कि उसके रुधे हुए गले से हल्की सी चीख निकल गई। सामने पुरखों की पुरानी कुर्सी पर उसका मामा बैठा था। उसकी आँखों में आज प्यार की जगह खून उतरा हुआ था और आँखें जैसे पथरा के रह गई थीं। इससे पहले कि उसका मामा अपनी भांची पर गरज कर बरस पड़ता, अंजना उसके पाँव पर गिर पड़ी और रो रो कर गिड़गिड़ाने लगी, मुझे माफ़ कर दो मामा, मुझे माफ़ कर दो। मेरी मामूली सी गलती की तुम्हें इतनी बड़ा सजा मिलेगी, यह मुझे मालूम नहीं था। तुम मेरा गला घोंट दो मामा, मेरा गला घोंट दो। अपनी बहन की निशानी अपने हाथों मिटा दो, जलाकर राख कर दो उसे, जिसने तुम्हें इस बुढ़ापे में ऐसा दुख पहुंचाया है। वह फूट फूट कर रोने लगी, लेकिन फिर अचानक ही उसकी आवाज़ रुक गई, गला सूख गया और वह आँखें फाड़कर मामा की लाल लाल आँखों में झांकने लगी। वह क्रोधित आँखें अब भी पथराई हुई थीं, वह तो सदा के लिए पथरा चुकी थीं। उसकी जबान हमेशा के लिए तालू से चिपक गई थी और उसके पीले मुर्दा ओठों पर मानो अभी तक एक आवाज़ तरंगित थी, अंजू, मैं तुझे कभी क्षमा नहीं करूँगा। अंजना के मुख से एक हृदय विदारक चीख निकल गई। उसकी चीख सुनकर सारा घर दहल उठा। विवाह के अवसर पर आए हुए सारे रिश्तेदार चौंक उठे। एक एक करके सभी अंधेरे कमरों में उजाला हो गया। एक शोर सा कानों में सनसनाने लगा। हर कोई तेज़ी से ऊपर चढ़ता आ रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे हवा के झोंकों ने यह खबर हर किसी के कान में डाल दी थी कि लाला राजकिशन यह दुनिया छोड़ चुके हैं। अंजना भयभीत हो गई जैसे वही अपने मामा की हत्यारी हो, और वह कदम जो सीढ़ियों पर तेजी से बढ़ते आ रहे थे उसे रौंदने को आतुर हो रहे हों। उन लोगों का सामना करने का उसमें साहस नहीं रहा। उसने झपट कर पिछले दरवाजे का किवाड़ खोला और उन्हीं अंधेरों में खो गई जिनका सहारा लेकर वह अपने कमरे तक आई थी। एक धड़ाके के साथ किवाड़ अंदर की ओर खुले और घर आए मेहमान और नातेदार तेजी से लाला राजकिशन की ओर बढ़े। उन्हें मुर्दा पाकर उनका रोना चिल्लाना शुरू हो गया। घर में एक कोहराम मच गया। अंजना को लगा जैसे उसकी दुनिया में सदा के लिए अंधेरा छा गया है। वह अचानक फिसलकर एक ऐसी गहरी खाई में जा गिरी थी जिसमें गहराइयों का अनुमान लगाना कठिन था। अपनी सिसकियों को साड़ी के आंचल से रोके वह उन्हीं अंधेरों में छिपी रही। उसमें किसी के भी सामने आने का साहस नहीं था। वह लोगों की वह बातें भी सुन रही थी जिनमें केवल उसकी भर्त्सना की जा रही थी, उसे कोसा जा रहा था। मामा की मौत का और उस घराने के नाम को हमेशा के लिए डुबो देने का उसी को जिम्मेदार ठहराया जा रहा था। अंजना कुछ देर तक उन लोगों की बातें और रोने धोने की चीख पुकार सुनती रही और फिर ना जाने क्या सोचकर वह उसी अंधेरे में सरकती हुई जीने से नीचे उतर गई। उसके कदम बोझिल होते जा रहे थे, दम टूटता जा रहा था, लेकिन वह बढ़ती जा रही थी। वह कहीं दूर भाग जाना चाहती थी, बहुत दूर, सैकड़ों हजारों मील दूर, एक ऐसी जगह जहां उसे कोई पहचान ना सके, जहां वह सबके लिए अपरिचित हो, जहां लोगों के व्यंग्यबाण उसे छेद ना सकें। वह बढ़ती गई सुनसान और शांत गलियों में, उन वीरान रास्तों पर जिनकी कोई मंजिल नहीं थी। वह उस बस्ती से दूर भाग जाना चाहती थी जहां से अभी तक उसे घृणा की गंध आ रही थी, जहां उसे प्यार के बदले धोखा मिला था और जहां पल भर में उसकी दुनिया तहस नहस हो चुकी थी। जब वह गंगापुर के छोटे से स्टेशन पर आई तो अगली गाड़ी आने में अभी दो घंटे की देर थी। रात की कालिमा भयानक हो चली थी। प्लेटफॉर्म पर सिवाय रेलवे कर्मचारियों के दूसरा कोई दिखाई नहीं देता था। वह चुपचाप एक कोने में पड़े बेंच पर जा बैठी। रात की इस स्तब्धता को चीर रही थी तो बस एक आवाज पुराने इंजन की जो वहां से कुछ दूर शर्टिंग कर रहा था और लाइन पर खड़े मालगाड़ी के खाली डिब्बों को धकेल कर धीरे धीरे एक ओर ले जा रहा था। जैसे ही किसी खाली डिब्बे को धक्का लगता वह पटरी पर रेंगता हुआ दूर तक चला जाता। अंजना अपने आप को भी कुछ देर के लिए उस खाली डिब्बे की तरह समझने लगी जिसे उसके भाग्य ने शंट करके जीवन की विचित्र पटरी पर धकेल दिया था। यह सोचते ही उसकी आंखों में आंसू आ गए, लेकिन वह पी गई। सर्द हवा से बचने के लिए उसने आंचल से अपना सिर ढक लिया। जब उसने देखा कि बिजली के खंभे का सहारा लिए कोई खड़ा बीड़ी के कश लगा रहा है और उसकी ओर घूर घूर कर देख रहा है, फिर उस अजनबी ने बीड़ी का एक लंबा कश खींचा और उसे एक ओर फेंक कर कह उठा, तुम अंजू हो ना, लाला राजकिशन की भांजी, जिसकी जोड़ी से बारात लौट गई। अंजना को लगा जैसे उसने एक जहरीला नश्तर उसके दिल की गहराइयों में उतार दिया हो। उसके दिल में फिर से एक बवंडर उठ खड़ा हुआ। उसका वश चलता तो वह उस आदमी का मुंह नोचकर आंखें बाहर निकाल लेती, जो उसे पहचान कर चोट करने का साहस कर रहा था। लेकिन वह दिल मसोल कर रह गई। उसने वह बेंच छोड़ दी और उस ओर बढ़ चली जिधर बिजली की कई बत्तियां एक साथ जगमगा रही थीं। वह आदमी एक फुसफुसी सी हंसी हंसकर रह गया। फर्स्ट क्लास के वेटिंग रूम में घुसने से पहले अंजना ने पलटकर चोर निगाहों से देखा। वह अभी तक वहीं खड़ा उसकी ओर देख रहा था। अंजना ने वेटिंग रूम का दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। कमरा खाली था, लेकिन एक लंबी चौड़ी कुर्सी पर एक नन्हा सा बच्चा पड़ा चिल्ला रहा था। उस नन्ही सी जान को वहां देखकर पहले तो उसका दिल धक से रह गया, लेकिन फिर संभलकर वह इधर उधर देखने लगी। वहां कोई नहीं था। वह यह सब देखकर घबरा उठी। विकल हो एक बार ध्यान से उसने बच्चे की ओर देखा और फिर किसी आहट को सुनकर ठिठक गई। नजरें उठाकर सामने देखा तो बाथरूम से कोई लड़की बाहर निकल रही थी। उसके हाथों में एक बर्तन था जिसमें से गरम गरम पानी भाप छोड़ रहा था। दोनों ने पल भर के लिए एक दूसरे की ओर देखा और फिर उस लड़की ने चिल्लाकर पूछा, अंजू? अंजना ने उसे पहचान लिया था। पूनम कहकर वह भी उसकी ओर बढ़ी। पूनम ने हाथ का बर्तन एक ओर रख दिया और अंजना को बाहों में कस लिया। उन पुरानी सखियों के मिलन को नन्हे बच्चे की चिल्लाहट ने सहसा झंझोड़ दिया। पूनम अंजू से अलग होकर बच्चे के लिए दूध बनाने लगी। अंजना भी उसके पास बैठ गई और नन्हे को देखते हुए बोली, किसका है? हट बेईमान कहीं की, यह भी भला पूछने की बात है। कहाँ है इसके डैडी? अंजना ने तुरंत दूसरा प्रश्न कर दिया। पूनम ने यह सवाल सुना तो सिर से पांव तक कांप गई। उसकी चमकती हुई आंखों से जैसे कोई सितारा टूट गया। आंसू पलकों से ढलककर गालों पर फिसल आए। चेहरा सफेद, उलझे बाल, न सेंदूर न श्रृंगार। वह तड़प कर चिल्ला उठी, नहीं पूनम नहीं, यह सत्य है अंजू, तुम्हारी पूनम अब विधवा है। लेकिन यह सब हुआ कैसे? जीप गाड़ी की एक दुर्घटना में वे मुझसे सदा के लिए जुदा हो गए। पूनम ने अपने आंसू पहुंचते हुए उत्तर दिया। बोतल में दूध डालकर वह बच्चे को पिलाने लगी। रोता चिल्लाता बच्चा चुप हो गया और जल्दी जल्दी चूसनी चूसने लगा। अंजना पर मानो एक नया पहाड़ टूट पड़ा। पूनम की शोकातुर जिंदगी के बारे में सोचकर वह अपना दुख दर्द भूल गई। उस मौन वातावरण में भी इंजन की आवाज़ ही विघ्न डाल रही थी, जो अभी तक खाली डिब्बों को धक्के लगा रहा था।
अब कहाँ जा रही हो? अंजना ने पूछा। नैनीताल, अपनी ससुराल। दोपहर की गाड़ी से यहाँ पहुँची थी। तुम्हें वहाँ से कोई लेने नहीं आया? नहीं, और आना भी किसे था? क्यों? वे अपने माँ बाप के इकलौते बेटे थे। इस बुढ़ापे में उन लोगों का सफ़र करना बहुत मुश्किल है। कैसे लोग हैं? मैं क्या जानूं? मैंने तो अभी तक उन्हें देखा भी नहीं। क्यों? वह मौन हो गई। उसने बच्चे के मुंह से बोतल निकाल ली। वह पेट भरने पर सो गया था। पूनम ने कंबल से उसके कोमल शरीर को ढक दिया और चुपचाप अंजना के बराबर आ बैठी। तुमने बताया नहीं पूनम? अंजना ने अपना प्रश्न दोहराया। जब से उन्होंने मुझसे शादी की वे घर नहीं गए। क्यों? उनके पिताजी इस शादी के लिए राजी नहीं थे। उन्होंने अपने बेटे से साफ कह दिया था कि उसे दोनों में से एक को चुनना होगा, अपने पिता को या अपनी प्रेमिका को। तब उन्होंने पूनम को चुन लिया और वह सदा के लिए छोड़ दिया। यह सुनकर अंजना के दिल को एक चोट लगी। उसे प्यार की उस जीत के सामने अपनी हार का आभास हुआ। एक उसका चाहने वाला था जिसने उसे रास्ते की ठोकरें खाने के लिए छोड़ दिया था। वह गुमसुम बैठी अपनी जिंदगी के बारे में सोचती रही। उसे मौन देखकर पूनम ने उसकी शादी के बारे में पूछ लिया, जिसे सुनकर वह कांप गई। उत्तर देने के बजाय उसके ओठ कांपने लगे। पूनम ने अपना प्रश्न दोहराया, बताओ ना अंजू, कब है तुम्हारा ब्याह? सुना था जल्दी ही होने वाला है। हो चुका। कब? पूनम चौंक पड़ी। दो दिन पहले। लेकिन तुम घर से डोली ना उठ सकी, बारात लौट गई। सिसकती आवाज में वह बोल पड़ी। अब की पूनम के दिल को धक्का लगा। क्षण भर के लिए उसे ऐसा लगा जैसे उसकी सहेली उससे मजाक कर रही हो, लेकिन फिर उसकी पलकों पर आए आंसुओं को देख पूनम का संदेह विश्वास में बदल गया। अंजना की मुद्रा यथार्थ का रूप धारण किए हुए थी। उसने अंजना का हाथ थाम लिया और उसका दिल हल्का करने के लिए पूरी कहानी सुनाने की जिद की। अंजना ने बिना घटाए बढ़ाए पूरी कहानी सुना दी। अंजना के गम ने पूनम को और भी उदास कर दिया। वे कहानियां और किस्से जो वे किताबों में पढ़ा करती थीं, आज यथार्थ का रंग लिए उनकी अपनी जिंदगियों को रंगे हुए थीं। पूनम ने दिलासा दिया, बोली, अब कहाँ जाने का इरादा है? यहीं से कहीं दूर, जहाँ मुझे कोई ना जाने, कोई अपना ना हो, जहाँ मैं अपना नया जीवन शुरू कर सकूं। औरत की जिंदगी को तो मर्द का सहारा चाहिए। उस नाव की मंजिल क्या जिसका खेवनहार ना हो। लेकिन मुझे अब मर्दों से घृणा सी हो गई है। मैंने जीवन भर विवाह ना करने का फैसला कर लिया है। पूनम के पीले अधरों पर फीकी सी मुस्कान उभरी, जैसे उसे अंजना के निर्णय पर विश्वास ना हुआ हो। परछाइयों की तरह उभरकर मिट जाने वाला इरादा था वह। वह बोली, एक बात कहूँ? कहो, मानोगी? हम्म, तुम मेरे साथ नैनीताल चलो।
अंजना पूनम की बात सुनकर चकित हो उसे निहारने लगी। पूनम ने फिर वह बात दोहराई तो अंजना ने साफ इनकार कर दिया। पूनम ने सहानुभूति जताते हुए उससे समझाया, पागल ना बन, इतनी बड़ी दुनिया में अकेले कहाँ भटकेगी? कहीं भी, लेकिन किसी दूसरे का बोझ नहीं बनूंगी। मैं कोई पराई हूँ? मेरी अच्छी बहन मान जा। मेरा जीवन भी तुम्हारे साथ पाने से कट जाएगा और तू भी नया जीवन अपना जी सकेगी। तुम्हारे ससुराल वाले क्या सोचेंगे? कह दूंगी मेरी छोटी बहन है, इस दुनिया में हमारा और कोई नहीं, इसलिए अपने साथ ले आई। नहीं पूनम नहीं, ना जाने वे क्या समझें। अभी तो तुम भी इस घर में अजनबी होगी। तुम्हें इन बातों से क्या, तू मान जा, अपने लिए नहीं तो मेरे लिए ही सही। अनजान लोग, अनजान जगह, दोनों मिलकर रहेंगी तो कट जाएगी यह जिंदगी। इससे पहले कि अंजना पूनम की बात का कोई जवाब दे, पूनम ने मुंह पर उंगली रखकर उसका मुंह बंद कर दिया। उन दोनों की ऊंची आवाज़ों के कारण बच्चा नींद से जग गया था। पूनम ने उसे गोद में ले लिया और बाहों में झूले में झुलाने लगी। इधर अंजना के मन में एक द्वंद्व उठ खड़ा हुआ, एक उलझन सी पैदा हो गई। जीवन के कटु सत्य की छाया उसके मन में लहराने लगी। वह मौन हो पूनम और उसके बच्चे की ओर देखती रही। जब दोनों की नजरें मिलीं तो तनिक मुस्कुराकर अंजना ने पूछा, क्या नाम है नन्हे का? राजीव। सुंदर सा कोमल बच्चा देखकर कुछ देर के लिए उसके दिमाग ने अन्य बातें सोचना बंद कर दिया। अध्याय तीन। गाड़ी तेजी से भागी जा रही थी। फर्स्ट क्लास के एक सुनसान डिब्बे में अंजना और पूनम आमने सामने की सीटों पर बैठी थीं। राजीव सीट के कोने में लेटा हुआ था। पूनम किसी पत्रिका के अध्ययन में लीन थी और अंजना मौन धारण किए खिड़की से बाहर छाए अंधकार में घूर रही थी, जिसमें नजर आते धुंधले साए गाड़ी की विपरीत दिशा में भागे चले जा रहे थे। गाड़ी की गड़गड़ाहट चारों ओर छाए छन्नाटे को भंग कर रही थी। अंजना ने अपनी सहेली का साथ देना मान लिया था और अब उसकी छोटी बहन बनकर उसकी ससुराल जा रही थी, एक नई जिंदगी शुरू करने, एक नई दुनिया बसाने। उसके जीवन में ऐसा परिवर्तन आएगा, यह बात उसने स्वप्न में भी नहीं सोची थी। सहसा पूनम की आवाज़ ने उसे चौंका दिया। वह पूछ रही थी, क्या सोच रही हो अंजू? यही कि आज जीवन किस डगर पर चल पड़ा है। तो इस डगर पर चलने से डरती क्यों हो, जबकि मैं तुम्हारे साथ हूँ? हाँ पूनम, संतोष तो इसलिए मिल गया है, अगर आज तुम न मिलती मुझे तो ना जाने मेरी मंजिल कहाँ होती और क्या होती। भाग्य में यही बता था। भाग्य की भी तुमने खूब कही। जानती हो मामा ने मुझसे क्या कहा था? क्या? शादी ब्याह सब संयोग की बात है, होनी को कोई टाल नहीं सकता। मैं तो सपने में भी नहीं सोच सकता था कि तेरे भाग्य में इतना अच्छा वर लिखा होगा। तब तब मेरे मन में एक और धुन सवार थी और वह थी बनवारी की मोहब्बत। मैं उसके पीछे दौड़ी। अंत में मृग तृष्णा की भांति धोखा खाकर जब संजोए के अंक में लौटी तो मन में एक विश्वास था जो मुझे उस ओर बड़ी तेजी से खींचे लिए जा रहा था। मुझे मामा की यह बात सच्ची मालूम होती थी कि मेरा संयोग उसी से बधा हुआ है जिससे उन्होंने तय किया है। यह कहते कहते वह रुक गई। उसके हृदय की धड़कन तेज हो गई। पूनम एकटक उसकी ओर देख रही थी। दो एक क्षण बाद अंजना ने फिर कहना शुरू किया, लेकिन जब वह संयोग टूट गया तो इन रूढ़िवादी बातों से मेरा विश्वास उठ गया। मामा की कही बात मुझे एक धोखा नजर आने लगी। यह दोष तुम्हारा नहीं, उस घड़ी का है जिसने तुम्हारी भाग्य रेखाएं बदल दी। अंजना के अधर स्वरहीन हो गए। पूनम ने उसके दिल के दर्द को समझने का प्रयत्न किया और धीरे से बोली, लड़का कैसा था? मैंने देखा ही नहीं। बनवारी की लगन में उसे देखने की सोच भी न सकी, लेकिन राम जाने कब और कैसे भावुकता में बहकर मैंने मामा से हाँ कर दी। बेचारा वह लड़का क्या सोचता होगा? तुम कैसी लड़की हो जिसने शादी के दिन भागकर उसकी जिंदगी में एक उलझा पैदा कर दिया। अंजना फिर मौन हो गई। उसे भी कुछ देर के लिए अजनबी से हमदर्दी सी हो गई और उससे बिछड़कर ना जाने कहाँ होगा। क्या नाम था उसका? पूनम ने उसे अधिक देर तक विचारमग्न न रहने दिया। अंजना उसके इस प्रश्न पर चौंक पड़ी। उसका बदन कांप उठा। पूनम ने बातों में रस पैदा करने के लिए मुस्कुराकर फिर छेड़ा, अरे शर्माती क्यों है? नाम तो अपने पति का नहीं लिया जाता। उसका नाम लेने में क्या हर्ज है जो तुम्हारे हाथ से निकल गया। कमल मोहन। वह जवान दवा दांतों में दबाकर धीरे से बोली और अपना मुंह अपने हाथों में छिपा लिया। पूनम ने उसके घावों को अधिक कुरेदना ना चाहा। वह सिमट कर बैठ गई और फिर पत्रिका पढ़ने में व्यस्त हो गई। गाड़ी की गड़गड़ाहट और इंजन की चीख से वातावरण में विकलता की लहरें दौड़ रही थीं। सहसा एक धमाका हुआ। रात की कालिमा कंपित हो उठी। पूनम और अंजना को ऐसा लगा जैसे भूचाल आ गया हो। पूनम चीख उठी और झपटकर अपने बच्चे की ओर लपकी। उसे अपनी गोद में दुबका लिया। दोनों सहेलियां एक दूसरे को थामने का निश्चय कर ही रही थीं कि उनके मुंह से एक साथ चीखें निकल गईं। उसके बाद उन्हें मालूम नहीं क्या हुआ। उन्हें ऐसा लगा जैसे वे किसी गहरे अंधेरे में डूब गई हों। रेलगाड़ी अचानक पटरी से उतर गई थी। डिब्बे एक एक करके एक दूसरे से टकरा गए थे। इंजन जमीन में धंस गया था। रात की भयानकता अंधकार का आवरण डालकर उस जंगल के वीराने में प्रलय का दृश्य प्रस्तुत कर रही थी। यात्रियों में विचित्र हो हल्ला मच गया था। प्रत्येक यात्री एक दूसरे से बिछुड़कर रह गया। कोई किसी का सहारा ना रहा, न कोई किसी का साथी। बस एक विधाता का नाम था जो चीखते चिल्लाते रोते धोते यात्रियों के अधरों पर था। घावों से निढाल कोई करा रहा था, कोई सिसक रहा था या कोई खून से लथपथ था। किसी के प्राण पखेरु निकल चुके थे और किसी के निकलने वाले थे। त्राही त्राही मची हुई थी।
इस ट्रेन दुर्घटना के कोई तीन दिन बाद बड़ी कठिनाई से अंजना ने अपनी सहेली का पता लगाया। भाग्य ने अंजना को जीवन दान दिया था। साधारण सी खराशें आई थीं। चेतना लौटते ही उसे पूनम की तलाश शुरू कर दी। उसे अपनी ज़िंदगी, अपने दुख दर्द की परवाह नहीं थी। पूनम को ढूँढने के सिवा उसे और कुछ नहीं सूझता था। कई दिनों तक वह भटकती रही। अंत में एक दुर्घटना पीड़ित सहायता शिविर में एक रजिस्टर पर पूनम का नाम मिला। वह खुशी से पागल हो जाती, लेकिन आसपास की दशा देखकर वह सिहर उठी। वह तुरंत अस्थायी अस्पताल में जा घुसी और उसकी नज़रें चारों ओर पूनम को खोजने लगी। घायलों की आहें और उनकी बुरी दशा उससे साहसहीन न बना सकीं। ऐसे दुखद वातावरण के बीच आशा की एक किरण विहलता से धुप अंधेरे में उसे धीरज बता रही थी। वह पूनम और उसके बच्चे को देखने के लिए विकल थी। पूनम के लिए प्यासी आँखें उन तमाम घायलों को टटोल रही थीं जिनमें वह कहीं छिपी बैठी थी। वह रोगियों की चारपाइयों की लाइन के साथ साथ आगे बढ़ती गई। एक रोगी की शैया के पास पहुंचकर वह सहसा ठिठक गई, जैसे स्याह बदलियों में पूनम का चाँद नज़र आ गया हो। वह उस रोगी को देखने लगी जिसकी चारपाई के बराबर वाले बिस्तर पर राजीव पड़ा हुआ था। पूनम को देखकर उसके मुँह से चीख निकल ही जाती, लेकिन उसे अपनी आँखों पर कैसे यकीन नहीं आया और उसके ओठ फड़फड़ाकर रह गए। वह पूनम की चारपाई के पास जाने के लिए डरते डरते आगे बढ़ी, जिसे डॉक्टरों ने घेर रखा था। पूनम दर्द से कराह रही थी। दो तीन नर्सें उसे पकड़ी हुई थीं। पूनम सिर से पांव तक कुचल गई थी। उसकी दोनों टांगें कट चुकी थीं। चेहरा भयानक लग रहा था। सारा बदन पट्टियों से मधा हुआ था और वह अर्धमूर्छित अवस्था में चिल्ला चिल्ला कर कह रही थी, मुझे मरने दो, मैं अब जीना नहीं चाहती। डॉक्टरों ने ज़बरदस्ती उसे इंजेक्शन दे दिया और दूसरे ही क्षण वह अचेत हो गई। उसकी चारपाई के पास वे यंत्र रखे हुए थे जिनके द्वारा उसके शरीर में खून और ग्लूकोज पहुंचाया जा रहा था। अंजना धीरे धीरे आगे बढ़ती बढ़ती उसके पास पहुँची और बड़े ध्यान से उस पूनम के चाँद को देखने लगी जिस पर विधाता ने क्रूर कुचक्र चलाया था। ऐसा कुचक्र जिसने उसे काल के गाल में झोंक दिया था। आप? डॉक्टर ने रुख पलटते हुए अंजना से पूछा, जो अचरज और निराशा की प्रतिमा बनी पूनम को निहार रही थी। वह तुरंत बोल उठी, जी मैं आ, मैं इसके साथ हूँ, यह पूनम है। अच्छा हुआ आप आ गईं, इनके पास किसी ना किसी का होना बहुत ज़रूरी है। कैसी तबीयत है अब इनकी? खतरे से खाली नहीं है। थोड़ी ही देर पहले इन्होंने जहर खाने की कोशिश की थी। डॉक्टर की यह बात सुनते ही अंजना के दिल को एक धक्का लगा। वह सिर से पांव तक कांप उठी। डॉक्टर ने नम्र भाव से समझाया कि वह उसे पल भर के लिए भी अकेले छोड़कर नहीं न जाए।
इतने में एक नर्स भागती हुई डॉक्टर के पास आई और उसे किसी और रोगी की ओर लेकर चली गई। उसकी हालत शायद बिगड़ गई थी। डॉक्टर चला गया, लेकिन अंजना को एक अनोखी उलझन में डाल गया। वह स्वप्न में भी नहीं सो सकती थी। पूनम की कभी ऐसी दुर्दशा भी होगी कि वह विषपान के लिए विवश हो जाएगी। अंजना का दिल भर आया, लेकिन वह मजबूर थी। उसके वश में कुछ न था। वह उसकी दर्द भरी और विकल दशा देखकर चीख उठती, लेकिन रोगियों की हृदय विदारक हाय हाय से वातावरण इतना वेदनापूर्ण था कि वह उसे और अधिक वेदनात्मक नहीं बनाना चाहती थी। अतः पूनम से निगाहें हटाकर अंजना ने उस मासूम बच्चे की ओर देखा जो आराम से सोया हुआ था। उसके बदन पर तनिक चोट भी नहीं आई थी। शायद उसे बचाते बचाते पूनम अपना सब कुछ खो बैठी थी। अंजना चुपचाप पूनम के पास बैठ गई। ज्यों ज्यों शीशे की बोतल से ग्लूकोज टपक टपक कर उसकी रगों में समा रहा था, अंजना को उसकी जिंदगी की आशा बनती जा रही थी। लेकिन उसकी बिगड़ी हुई सूरत देखकर उसका दिल दहल गया था। उसकी सारी अभिलाषाएं मिट गई थीं। उसे नारी जाति पर तरस आ रहा था। वह सोच रही थी कि औरत ठीक उस किश्ती की तरह है जो तूफान के थपेड़ों से हिचकोले खाती रहती है। अगर दुर्भाग्य से उसका मल्लाह पतवार छोड़कर उसे भंवर में अकेला छोड़ दे तो वह कहीं नहीं रहती। अकस्मात पूनम को कुछ होश आ गया। उसके पीले पीले सूखे ओठ फड़फड़ाए। वह अपने बच्चे को याद कर रही थी। अर्धमूर्छित अवस्था में वह कुछ ऐसी बातें बुदबुदा रही थी जो समझ में नहीं आती थीं। अब वह डॉक्टर को पुकारने लगी। अंजना ने झुककर उसकी बात समझने की कोशिश की। पूनम कह रही थी, डॉक्टर, बच्चे के दूध का समय हो गया है, मुझे उठने दो। इतना बोझ मेरे सिर पर ना रखो डॉक्टर, मैं उसके तले दबी जा रही हूँ। उसकी आवाज़ में कंपन थी, सांस रुक रुक कर चल रही थी, जबान लड़खड़ा रही थी। जब उसे कोई जवाब नहीं मिला तो वह चिल्ला उठी। उसकी चीख में एक दर्द था जो वायुमंडल में बिजली की तरह दौड़ गया। नर्स ने लपक कर झटपट खून की नली उतार दी। नन्ना सो रहा है पूनम, अंजना के मुंह से स्वतः निकल गया। पूनम एकदम चुपचाप हो गई। उसने आंखें खोली और अपने चेहरे पर बंधी पट्टियों में से झांक कर देखा। उसकी आंखें चमक उठीं। दो एक क्षण वह शांत भाव से देखती रही और फिर मध्यम स्वर में बोल उठी, कौन? अंजू, तुम्हारी सहेली पूनम। वह फिर चुप हो गई। अंजना ने अपनी बात दोहराई, मैं हूं पूनम, तुम्हारी सहेली। राजीव सो रहा है। पूनम ने बड़ी कठिनाई से अपना कमजोर हाथ उठाया। ऐसा लगा जैसे अंजना की आवाज़ ने उसकी मुर्दा रगों में पल भर के लिए रूह फूंक दी हो। अंजना ने लपक कर उसके हाथ को पकड़ लिया और धीरे धीरे उसे दबाने लगी। इस प्यार भरे संपर्क से उसमें कुछ स्फूर्ति आई। उसका शरीर कांपने लगा।
सहसा उसके मुंह से निकला, मैं अब जिंदा नहीं हूं अंजू। छी छी, ऐसी बात क्यों करती हो? तुम बहुत जल्दी अच्छी हो जाओगी। किसके लिए? जिंदगी तो पहले ही बोझ बन गई थी मेरे लिए, जब मैं चंगी भली थी, और अब अब तो यह काया भी एक बोझ बन गई है। इस बोझ को कौन उठाएगा? मैं मैं जो हूं तुम्हारे साथ, तुम्हारी छोटी बहन। अंजना ने झुककर उसकी आंखों में झांकने का प्रयास किया। पूनम की आंखों में आंसू झलक आए थे। उसे लग रहा था जैसे मझधार में डूबते डूबते किसी तिनके का सहारा मिल गया हो। पूनम बड़े प्यार से बोली, मेरे नसीब जाग उठे अंजना, तू मिल गई मुझे, अब मेरी सारी कठिनाइयां हल हो गईं। अंजना की समझ में उसकी बात तो ना आई, फिर भी उसने स्वीकारात्मक रूप से सिर हिला दिया। तुम्हें एक सहारे की तलाश है ना? पूनम पुनः बोली। उसकी यह बात सुनकर अंजना चौंक उठी। उसने चकित हो उन अधरों की ओर देखा जिनकी पीलिमा पर कुछ लाली आ गई थी, जैसे निराशा अचानक आशा में बदल गई हो। वह पूनम की उखड़ी उखड़ी बातों को समझने के लिए तनिक और सरक आई। जानती हो ना, इस दुनिया में जीना कितना कठिन है, खास तौर से उस लड़की के लिए जिसका कोई रक्षक नहीं हो।
हूँ।
मुझे किसी रक्षक की ज़रूरत नहीं पूनम, मुझे तो मर्दों से घृणा हो चुकी है। तुम्हारा साथ मिल गया है, इसी सहारे जीवन बीत जाएगा। मैं भी इस बच्चे की मुस्कुराहट से मुस्कुरा लूंगी। और मैं मर गई तो? छी, भगवान के लिए ऐसा मत सोचो। पूनम ने अंजना की यह बात सुनी तो उसके अधरों पर मुस्कान थिरक उठी। अंजना को लगा जैसे सफ़ेद कफन से ढके हुए मुर्दे के नीले अधर सहसा खिल उठे हों। पूनम बोली, सच्चाई से कौन मुंह फेर सकता है? कितना सुनहरा अवसर है अंजू, तुम्हें एक सहारे की तलाश है और मुझे एक हमदर्द की, जो अपना हो और मेरे बच्चे को अपना सके। यह सब क्या कह रही हो तुम? वह जो मुझे कहना चाहिए। मुझे वचन दो अंजू कि तुम मेरे बच्चे को अपना लोगी, उसे माँ का प्यार दोगी। दिल छोटा ना करो पूनम, मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं तुम्हारी बहन हूँ। हम तुम दोनों उसे पालने पोसने में ही अपना जीवन बिता देंगे। सच? हाँ पूनम, जानती हो ना अंजू, मेरी ससुराल वालों ने अब तक मेरी सूरत नहीं देखी है। जानती हूँ। अंजना उसके दिल की तह तक पहुंच गई, फिर भी अनजान सी बनकर बोली, बेचारे ना जाने तुम्हारे लिए कितने तड़प रहे होंगे। तुम एक काम करो, क्या वहां जाकर मेरी जगह ले लो। पूनम, वह आगे कुछ बोल नहीं सकी, दिल थाम कर रह गई। उसे लगा जैसे पूनम ने भरपूर शक्ति से उसके सिर पर हथौड़ा दे मारा हो। वह एकदम गुमसुम सी हो गई। बड़ी दुखदाई शांति छा गई। अंत में पूनम ने शांति भंग की। उसी में तुम्हारी भलाई है अंजू, तुम्हें सहारा मिल जाएगा, मुझे मेरे बच्चे की माँ मिल जाएगी। पूनम, हाँ अंजू, मेरी ससुराल वाले मुझे इस दशा में देखेंगे तो घृणा से मुंह मोड़ लेंगे। जवान बेटे की मौत के बाद अगर उन्हें मेरा यह सदमा पहुंचा तो ना जाने क्या हो जाएगा। नहीं पूनम, तुम ठीक हो जाओगी, यह झूठी तसल्ली है। वादा करो अंजू कि तुम उन्हें।
इस बुढ़ापे में यह दूसरा सदमा नहीं पहुंचने दोगी। वचन दो कि राजीव को तुम अपना बेटा समझकर पालोगी। यह मेरी धरोहर है तुम्हारे पास। तुम मेरी जगह पूनम बन जाओगी। पूनम पूनम कमजोरी की इस हालत में यह सब कहते कहते भावुकता में बह गई। उसका सांस गले में अटकने लगा। जवान लड़खड़ाने लगी और वह अचेत हो गई। अंजना ने उसे दो चार बार पुकारा, लेकिन उसे कोई उत्तर नहीं मिला। जो ही उसने पूनम के मुंह से झाग निकलते देखा, वह डर गई। पूनम की सांस रुक रुक कर चल रही थी। वह उसकी बदलती हुई स्थिति को भांप गई और चिल्लाकर डॉक्टर को बुलाने के लिए दौड़ी। पास खड़ी नर्स उसे घबराहट में देख मदद के लिए आ गई। डॉक्टर के साथ अंजना जब पूनम के पास लौटी तो पूनम पूनम इस दुनिया से विदा हो चुकी थी। डॉक्टर ने धीरे से उसकी खुली आंखों को बंद कर दिया। अंजना फूट फूट कर रोने लगी। कुछ दिनों की मित्रता ने इतनी घनिष्ठता पैदा कर दी थी कि उसकी मौत से अंजना के दिल पर इतनी अधिक चोट पहुंची जो उसे अपनी दुर्दशा पर पहले नहीं पहुंची थी। शोकातुर विलाप तथा डॉक्टरों और नर्सों की भागदौड़ से राजीव की आंख खुल गई। वह मां के लिए चिल्लाने लगा। जब अस्पताल के दूसरे लोग पूनम की मौत पर आंसू बहा रहे थे, अंजना एक और खड़ी बच्चे की चिल्लाहट सुन रही थी। सहसा उसकी दृष्टि राजीव से हटकर पूनम की ओर चली गई, उसके अंतिम दर्शन के लिए। अंजना को आभास हुआ जैसे पूनम के नीले ओठों से अब भी ये शब्द निकल रहे हैं। यह झूठी तसल्ली है। वादा करो अंजू, तुम राजीव को अपना लोगी। तुम मेरी जगह पूनम बन जाओगी। यह मेरी धरोहर होगा। तुम्हें एक सहारा चाहिए और उसे ममता। बोलो अंजू, बोलो, वचन दो। अंजना ने अपने कान बंद कर लिए। पूनम की पुकार सहसा बंद हो गई, लेकिन बच्चे के रोने की आवाज़ अभी तक उसके कानों को छेद रही थी। वह अधिक सहन न कर सकी। नारी का कोमल हृदय पिघला गया। उसके अंदर दबी हुई ममता मचल उठी। वह बेचैन हो गई। अपने हृदय को शांत करने के लिए वह राजीव की ओर बढ़ी और लपक कर अपनी पूनम की अंतिम भेंट को उठा लिया, अपने कलेजे से लगा लिया। उसे कुछ धीरज मिला, कुछ शांति मिली। ज्वाला की तरह भड़कती धड़कती मानसिक विकलता से ठंडक पड़ गई। वह उस बच्चे के बदन की गर्मी पाकर कुछ क्षण के लिए पूनम की सर्द मौत को भूल गई। अंजना के दिल में जीने की अभिलाषा फिर से जाग उठी। शोक पर शोक सहन करते करते उसके आंसू सूख गए थे। उसने दिल ही दिल में अपनी सखी की थाती को अपनाने का निश्चय किया। उसमें अंजू का मनहूस भेष छोड़कर पूनम के रूप में जीने का साहस आ गया। वह अतीत के दुख भूलकर आने वाले सुनहरे भविष्य की कल्पना करने लगी। सहसा किसी कार्यकर्ता की आवाज़ ने उसे चौंका दिया, जो उससे पूछ रहा था, इनका नाम पूनम ही था ना? जी। इनसे आपका रिश्ता? मेरी बड़ी बहन थी और यह बच्चा अब मेरे पास रहेगा। यहाँ से कहाँ जाना है आपको? नैनीताल। कब? मौका मिलते ही। इस मौत की सूचना मैं दे दूंगी। इनके पति का नाम चंद्रशेखर। आपका पता?
द्वारा लाला जगन्नाथ, सोलह, लेक वे व नैनीताल। Thank you. यह कार्यकर्ता पूछताछ करके चला गया, लेकिन वह चुपचाप खड़ी उस लोक विव की कल्पना करने लगी जिसने उसे पहले कभी नहीं देखा था। यह सब कुछ करने की हिम्मत अगर कोई दिला रही थी तो वह थी पूनम की अंतिम इच्छा और उस बच्चे का प्यार जो उसके सीने से चिपका उसके ब्लाउज के बटन से खेल रहा था। अध्याय चार। बेमौसम की झड़ी लगी हुई थी। बादलों के धुंधलके में से लगातार टप टप बूंदें बरस रही थीं और कोहरे ने संध्या के खिले मुखड़े पर अपनी कालिमा का आवरण डालना आरंभ कर दिया था। अंजना इस भीगे मौसम में एक प्राइवेट टैक्सी में बैठी पूनम की ससुराल जा रही थी। अपने जीवन में वह पहली बार नैनीताल जा रही थी। नई जगह, नए लोग, अनजाना वातावरण और एक अनोखी जिंदगी, इन सब बातों को सोचकर उसका दिल बैठा जा रहा था। लेकिन ना जाने कौन सा आकर्षण था जो उसे इस नई मंजिल की ओर लिए जा रहा था। कोलतार की भीगी हुई सड़क पर जब कभी टैक्सी का पहिया किसी गड़े पर उछलता तो वह अपनी तन्मयता से हड़बड़ा सी जाती और राजीव को अपनी बाहों में कस लेती। उसकी कल्पनाएं उन बादलों की तरह ही थोड़ी देर के लिए बिखर जाती। राजीव को सर्दी से बचाने के लिए उसने उसे अपने गर्म दुशाले से अच्छी तरह ढक लिया और टैक्सी ड्राइवर से पूछा, अभी कितना रास्ता और है भाई? बस सत्रह अठारह मील मेम साहब। अंधेरा होने से पहले पहुंचा दोगे ना, अगर अल्लाह ने चाहा। वह चुप हो गई और फिर से अपने आप में खो गई। पूनम तो अब इस धरती पर रही नहीं, लेकिन उसकी प्रतिछाया ने अंजना को घेर रखा था। यह बच्चा, उसका सामान, उसके आभूषण और उसकी सारी निशानियां अस्पताल के कार्यकर्ताओं ने बटोर कर उसे सौंप दी थीं। उसके बदले में उसने पूनम के नाम से एक कानूनी गारंटी बॉन्ड भरकर उन्हें दे दिया था। वह ज्यों-ज्यों उस रास्ते पर बढ़ रही थी, उसका अतीत उसे छोड़कर उस कोहरे में गुम होता जा रहा था। वह अंजू से पूनम बन चुकी थी। पूनम के बैग में उसके पति की तस्वीर और ससुराल वालों के कई खत थे, जिनको पढ़कर वह उनके बारे में बहुत कुछ समझने लग गई थी, लेकिन फिर भी न जाने किस भय से वह भयभीत सी हो रही थी। सफ़र के दो चार मील और कम हो गए। अचानक राजीव की आंख खुल गई और वह भूख से बिलखने लगा। कोशिश करने पर भी रानी खेत में अंजू को दूध का डिब्बा ना मिला और उसने बच्चे को ब्रांडी की कुछ बूंदें पिलाकर सुला दिया था, लेकिन अब उसकी चिल्लाहट उसे फिर परेशान करने लगी। उसने चुप कराने की बहुतेरी कोशिश की, लेकिन वह चुप ना हुआ। शायद इसे भूख लगी है बीबी जी, टैक्सी ड्राइवर ने हमदर्दी जताते हुए कहा। जानती हूँ, लेकिन क्या करूँ? माँ का दूध नहीं पीता क्या? नहीं, स्वतः उसकी जबान से निकल गया और इसके साथ ही वह सुन्न सी होकर रह गई। इस नहीं के पीछे गहरा रहस्य था।
अब वह ड्राइवर से भी घबराने लगी, कहीं वह उससे कोई और अनाप शनाप सवाल ना कर बैठे। अतः वह बच्चे को चुप कराने का एक और असफल प्रयत्न करने लगी। वर्षा थम चुकी थी। अंजना ने टैक्सी रोकने के लिए कहा। ड्राइवर ने ब्रेक लगा दिए और सड़क के किनारे टैक्सी रोक दी। अंजना ने दबी जबान से सामने के टी स्टॉल से दूध लाने के लिए कहा और टैक्सी ड्राइवर टैक्सी से उतरकर टी स्टॉल की ओर बढ़ चला। ठहरो, अंजना की बारीक आवाज़ सुनकर वह रुक गया। उसने पलट कर देखा। अंजना बैग में से पैसे निकालकर उसे देने लगी थी। बैग खुलते ही टैक्सी ड्राइवर की आंखें फटी की फटी रह गईं। उसने बैग में रखे हुए नोटों का एक पुलिंदा और जेवरात की एक झलक देखी और दस का एक नोट लिए वह टी स्टॉल की ओर चल पड़ा। थोड़ी ही देर में वह दूध ले आया। अंजना ने दूध के कुछ घूंट बच्चे के मुंह में डाल दिए। बच्चा भूख से बिलख रहा था। दूध पीते ही उसे चैन आ गया और वह फिर अंजना की ओर देखकर मुस्कुराने लगा। उसकी मुस्कुराहट एक बिजली बनकर उसके दिल पर कौंधी। उसे फिर पूनम की याद आ गई। कितनी समानता थी इस बच्चे और इसकी माँ के ओठों की मुस्कुराहट में। यह देखकर वह तड़प उठी। टैक्सी फिर उसी सड़क पर भागी जा रही थी। राजीव सड़क गाड़ी के हिचकोलों के कारण अंजना की गोद में सो गया था। वह चुपचाप बैठी अपनी उधेड़ बुन में व्यस्त थी। टैक्सी ड्राइवर अब सामने की खुली खिड़की पर नहीं देख रहा था। उसकी निगाहें सामने लगे आईने पर लगी हुई थीं। वह बड़े ध्यान से अंजना के प्रतिबिंब चेहरे पर छाए भावों का अध्ययन कर रहा था। ढलती शाम दूर तक किसी मानव का पता नहीं। अकेली औरत और उस पर बैग में नकदी और जेवरात। ड्राइवर के दिमाग में बार बार ये बातें चक्कर लगाने लगीं, उसकी सभ्यता को कुंठित करने लगीं। यह मेहनत के ठीकरों से उस दौलत को अच्छा समझने लगा। अंजना के बैग में रखे हुए जेवरात उसकी नीयत को डामाडोल करने लगे। सहसा उसने टैक्सी को बड़ी सड़क से उतारकर एक कच्ची सड़क पर डाल दिया। यह रास्ता जंगल के किसी रास्ते से जाकर मिलता था। सड़क बदलते ही गाड़ी उछली और अंजना ने चकित नज़रों से उस रास्ते की ओर देखा जो क्षण प्रतिक्षण घने जंगल में बदलता जा रहा था। यह दृश्य पहले तो उसे अनोखा मालूम हुआ और फिर भय पैदा करने लगा। उसके दिल की धड़कन तेज हो गई। ना जानते हुए भी उसे ऐसा आभास हुआ जैसे वह किसी गलत रास्ते पर ले जाई जा रही है या किसी ने अकस्मात उसका जीवन पथ बदल दिया है। ड्राइवर कहाँ जा रहे हो? उसने बेचैन होकर पूछा। नैनीताल बीबी जी। वहाँ तो वह खुली सड़क जाती है। यह रास्ता भी वहीं निकलता है। छोटा है, जल्दी पहुंचा दूंगा। लेकिन घबराइए नहीं बीबी जी, कच्चा रास्ता है, लेकिन अब दूरी कम हो गई है। अंधेरा होने से पहले ही हम पहुंच जाएंगे। ड्राइवर ने यूं तो उसे संतुष्ट कर दिया, लेकिन अंजना के दिल में समाया हुआ भय कम न हुआ। वह रास्ते के दोनों ओर फैला घना जंगल देखकर डरने लगी। उड़ते हुए बादल जब पेड़ों को छूते हुए निकल जाते तो वातावरण को और भयानक बना देते। जब उसका संशय हद से ज़्यादा बढ़ने लगा तो वह चिल्ला उठी, ड्राइवर, गाड़ी रोको। ड्राइवर ने कोई उत्तर नहीं दिया। उसने गाड़ी की चाल तेज कर दी। अंजना शंकित हो उठी। ड्राइवर की नीयत में खोट दिखाई दे रहा था। उसने ड्राइवर का कंधा पकड़कर झंझोड़ दिया और उसे गाड़ी रोकने की आज्ञा दी। वह इस पर भी मौन हो रहा और टैक्सी की रफ्तार बढ़ा दी। अंजना ने दूसरी सूरत सामने लगे आईने में देखी। उसके बद्धे और खुले ओठों पर दानवता नाच रही थी। आंखों की पुतलियों में खून उतर आया था। एक मानव दानव का रूप धारण कर चुका था। अंजना का दिल धकधक करने लगा। उसने अपने आप को संभाला और राजीव को सीने से लगा लिया। दोनों ओर फैले घने जंगल देखते हुए वह फिर चिल्लाई, ड्राइवर गाड़ी रोक लो, मैं कहती हूँ रोक लो, वरना मैं दरवाज़ा खोलकर कूद जाऊंगी। लेकिन ड्राइवर के कानों पर जू न रेंगी। वह जानता था वह ऐसा नहीं कर सकती। उसने जब गाड़ी न रोकी तो अंजना ने जोर जोर से चिल्लाना शुरू कर दिया, लेकिन उसकी चिल्लाहट घने पेड़ों में दुबक कर रह गई। अंजना को एक नए खतरे का आभास हुआ। उसने अपनी साड़ी का आंचल खिड़की से बाहर निकाल दिया और जोर जोर से चिल्लाने लगी। वह बेचारी बेबस और मजबूर उस शैतान के संगुल से निकल जाना चाहती थी, लेकिन आबादी से मीलों दूर कोई होता तो उसका विलाप सुनकर उसकी सहायता को आता। यकायक वह चौकन्नी हो गई। सामने से एक जीप गाड़ी चली आ रही थी। उसने तुरंत हाथ बाहर निकालकर आंचल हवा में लहराना शुरू कर दिया और चिल्ला चिल्ला कर अपनी आवाज़ तक उस पहुंचाने का प्रयास करने लगी। ड्राइवर ने जब जीप को देखा तो वह बदहवास हो उठा। उसने गाड़ी की चाल और तेज कर दी और फुर्ती से किनारा काटकर जीप के पास से निकल गया। जीप गाड़ी जो टैक्सी की रफ्तार देखकर पहले ही किनारे पर रुक गई थी, अंजना की चिल्लाहट को सुनकर आगे न बढ़ी। जीप में बैठे नौजवान ने फिर उस आवाज़ को सुना जो दूर तक गूंजती चली गई। साड़ी का आंचल, जवान लड़की की चीख और सुनसान जंगल का रास्ता, इन सब ने मिलकर उस नौजवान की शंका को विश्वास में बदल दिया। नौजवान ने यह सब कुछ देखा, यह सब सुना और तेजी से जीप का रुख बदलकर उस टैक्सी का पीछा करने लगा। थोड़ी ही देर में वह टैक्सी बहुत दूर निकल गई थी। नौजवान ने अपनी जीप को पूरी स्पीड पर छोड़ दिया और फिर मिनटों में उसे जा घेरा। ड्राइवर ने बड़ी शीघ्रता से अपनी टैक्सी को जंगल की एक दूसरी सड़क पर डाल दिया, लेकिन कुछ ही कदम की दूरी पर वह कीचड़ में धंस गई। ड्राइवर मजबूर हो गया। वह एक हारे हुए जुआरी की तरह अपनी सीट से बाहर उछला और अंजना के हाथ से बैग छीन गया। इससे पहले कि नौजवान जीप गाड़ी से बाहर आता, टैक्सी ड्राइवर दौड़ता हुआ घने जंगल में घुस गया। उस नौजवान ने पिस्तौल निकाला और भागते हुए ड्राइवर की टांग पर गोली चला दी। गोली लगते ही उसकी चीख निकली। हाथ से बैग छूटकर जमीन पर गिर पड़ा, लेकिन वह उसी जख्म हालत में भागता चला गया और देखते ही देखते कोहरे से ढके जंगल में गायब हो गया। नौजवान ने काफ़ी दूर तक उसका पीछा किया, लेकिन वह नज़रों से ओझल हो चुका था। फिर अकेली लड़की का ख्याल आते ही वह रुक गया और वापस लौट आया। रास्ते में उसने गिरा हुआ बैग उठा लिया और आते ही उसे अंजना को दे दिया। शायद यह आपका है, उसने हाँफते हुए कहा। अंजना ने कांपते हाथों से बैग पकड़ लिया और थरथराते ओठों से कांपते स्वर में बोली, जी हाँ, धन्यवाद।
नौजवान ने देखा कि वह ठंडी संध्या में भी पसीने से भीग चुकी थी। घबराहट से उसका मुंह पीला पड़ चुका था। वायुमंडल के शीत से उसके होठ नीले पड़ गए थे। कहाँ जा रही थी आप? नैनीताल। यह सड़क तो जंगल के रास्ते काठगोदाम जाती है। इतना सुनकर एक हिचकी सी अंजना की जबान पर आकर रुक गई और वह बच्चे को गोद में लिटाकर बड़ी कातर दृष्टि से उस नौजवान की ओर देखने लगी। नैनीताल कितनी दूर है अब? यहाँ से दस मील है, लेकिन आप जा ना सकेंगी। क्यों? अंजना ने विहल हो पूछा। वर्षा अधिक होने से पहाड़ी नाले बह निकलते हैं तो रास्ता घंटों तक बंद हो जाता है। यह सुनकर अंजना के मुंह से एक हल्की सी उफ निकल गई। वह एक ऐसे राही की तरह इधर उधर देखने लगी जो अपना रास्ता भूल गया हो और उसे अपनी मंजिल का कोई पता ना हो। नौजवान ने उसकी घबराहट को देखकर कहा, आप चाहें तो कुछ घंटे मेरे यहाँ रुक सकती हैं। अंजना ने चिंताग्रस्त भाव से उसकी ओर देखा तो नौजवान हड़बड़ाकर बोला, जी मेरे यहाँ से मेरा मतलब है मेरा घर, लगभग दो मील होगा यहाँ से। आप? मैं इस एरिया का फॉरेस्ट ऑफिसर हूँ और मेरा नाम कमल है। उसका नाम सुनते ही अंजना ने अपनी निगाहें उठाकर उसकी ओर देखा। कमल उसके चेहरे पर छाए भावों को समझता हुआ बोला, घबराइए नहीं, आपको नैनीताल तक कुशलता से पहुंचा दिया जाएगा, सब प्रबंध हो जाएगा। आइए कहीं बच्चे को सर्दी न लग जाए। अंजना इनकार न कर सकी, इसके सिवा कोई चारा भी न था। कमल ने ज्यों ही टैक्सी का दरवाज़ा खोला, अंजना बच्चा संभाले नीचे उतर आई और कमल का इशारा पाकर जीप में बैठ गई। कमल ने टैक्सी से उसका सामान निकालकर जीप में रख दिया। कमल के स्टीयरिंग पर बैठते ही अंजना ने पूछा, इस टैक्सी का क्या होगा? मैंने गाड़ी की चाबी ले ली है, जाते ही पुलिस चौकी में सूचना दूंगा। पुलिस? अंजना कांप उठी। आप तो डर गईं। नहीं, मेरा मतलब है बेकार आपको तकलीफ होगी। तकलीफ कैसी? सूचना देना तो इसलिए भी ज़रूरी है कि वह मेरी गोली से जख्मी हुआ है। वह चुप हो गई। अधिक बहस करना उसने उचित नहीं समझा। वह समय के फेर से डर रही थी। न जाने उसके नसीब में और क्या क्या लिखा था। होनी उसकी जिंदगी से शायद कोई और खेल खेलने जा रही थी। जीप गाड़ी रवाना हुई और वह चुपचाप फिर उस घने वृक्षों की ओर देखने लगी जिनसे धुंध छट छटकर बादलों में सामान्य जा रही थी। लेकिन इसके साथ साथ उसके भयभीत दिल की धड़कन भी धीरे धीरे धीमी होती जा रही थी। अध्याय पाँच। मालूम होता है आपको कहीं मैंने देखा है, कमल ने अंगीठी में लकड़ी डालते हुए कहा और पलटकर अंजना की ओर देखने लगा जो आराम कुर्सी पर बैठी आग ताप रही थी। वह इस बात पर सिर से पांव तक कांप उठी और ठिठुरती आवाज में बोली, जी नहीं, मैंने आपको कभी नहीं देखा। क्या नाम बताया था आपने अपना? पूनम। बड़े मध्यम स्वर में उसने जवाब दिया। कहाँ रहती हैं आप? नैनीताल में? वहाँ पहली बार जा रही हूँ।
और इसलिए आपने अकेले ही टैक्सी से यह रास्ता तय करने का फैसला किया था। आपको मालूम नहीं, यह जंगल बड़ा खतरनाक है। वह मेरी गलती थी। भगवान ने मेरी पुकार सुन ली तो आप मदद के लिए आ पहुँचे। अगर आप ना आते तो तो आप अपना सब कुछ खो बैठती, यह रुपया, यह जेवर और अपने आप को भी। कमल यह कहते कहते पल भर के लिए चुप हो गया और अंजना की मोटी मोटी आंखों में झांकने लगा, जिनमें अंगीठी के अंगारों का प्रतिबिंब था। कमल ने बात पूरी करते हुए कहा, यहाँ के लोग बस चार पैसों के लालच में किसी की जिंदगी लेने से नहीं चूकते। आप यहाँ कब से हैं? अंजना ने बात का रुख पलटते हुए कहा, छह महीने से। अपनी नौकरी भी बस इतनी ही हुई है। अंजना फिर मौन हो गई। बाहर जोरों का तूफान था। बारिश थी कि थमने का नाम नहीं ले रही थी। उसका जोर बढ़ता ही जा रहा था। विवश होकर अंजना को रात कमल के पास ही काटनी पड़ी। कमल ने सवेरा होते ही उसे नैनीताल पहुंचाने का वचन दिया था। राजीव उसके शयनकक्ष में लिहाफ की गर्मी में चुपचाप सो रहा था। नैनीताल में कौन रहता है आपका? कमल ने कुछ देर बाद बात छेड़ी। अंजना सिहर उठी, लेकिन अपना भाव छिपाने के लिए बोली, ससुराल है मेरी। कौन लोग हैं वे? वहाँ के रिटायर्ड डिप्टी कलेक्टर लाला जगन्नाथ। क्या लाला जगन्नाथ? लेक व्यू वाले? आपने उनका नाम सुन रखा है क्या? नाम ही नहीं सुन रखा है, मैं उन्हें अच्छी तरह से जानता भी हूँ। लेकिन आप? पूनम, उनकी बहू, शेखर की बीवी। कमल ने कुछ चकित होते हुए कहा और उसका चेहरा कुमला गया। अंजना भी पूनम के पति का नाम सुनकर चौंक गई, लेकिन उसने अपनी घबराहट को छिपाने का भरसक प्रयत्न किया और लड़खड़ाती सी निगाहों से कमल की ओर देखने लगी। कमल को शायद अभी तक इस बात पर यकीन नहीं आया था। हाँ, मैं ही शेखर की पत्नी हूँ, लेकिन लेकिन वह तो गाड़ी की दुर्घटना में बच गई, जीवित। कितनी अनोखी बात है ना? यह तो खुशी की बात है। यह जानकर वे लोग कितने खुश होंगे। आपने उन्हें खबर नहीं दी क्या? सोचा बेकार बुढ़ौती में परेशान होंगे, खुद ही पहुंच जाऊंगी। हम्म, कल का सवेरा उनकी अंधेरी जिंदगी में उजाला भर देगा। अंजना ने ध्यान से कमल का मुंह निहारा। यह खबर सुनते ही उसका चेहरा दमक उठा था। गंभीरता खिल गई थी। उसने दो चार बार नज़र भरकर अंजना को देखा, जैसे उसे अब भी पूनम के जीवित बचने पर विश्वास न हो रहा हो। अंजना ने अपनी शंका समाधान के लिए पूछा, आप मेरे ससुराल वालों को कैसे जानते हैं? वह तो मेरा अपना घर है, यानी मेरे डैडी और लालाजी मुंह बोले भाई हैं। मुझे यह नौकरी भी उन्हीं की सिफारिश और सहायता से मिली है। मैंने तो उन्हें कभी नहीं देखा। आप देख भी कैसे सकती थीं? शादी से पहले ही उन्होंने बेटे को घर से निकाल दिया। तीन बरस तक उन्होंने उसकी सूरत नहीं देखी। मेरी वजह से, मैं जानता हूँ, तब मैं जर्मनी में पढ़ रहा था, वरना कभी ऐसा नहीं होने देता। क्या मेरा ब्याह नहीं, बल्कि शेखर का वनवास। मैं उन्हें समझा बुझाकर तुम लोगों का मिलाप करा देता। वे मिजाज के बड़े सख्त हैं, लेकिन दिल के धनी हैं। लेकिन अब अब क्या से क्या हो गया। उनका बेटा हम सबको अंधेरे में छोड़कर चला गया।
जवान बेटे की मौत ने उनके सोचने का ढंग बदल दिया है। वह संगदिल आदमी आज मोम हो चुका है। माँ तो मानो दीवानी हो गई है। मुझे तो उनके बारे में सोचकर भी डर लगता है। वे लोग सोचते होंगे, मैं ही उनके बेटे को निगल गई, डायन बनकर खा गई। नहीं नहीं, अब तो वे अपने आप को कोस रहे हैं। सोच रहे हैं कि लक्ष्मी जैसी बहू को ठुकराने का यह नतीजा मिला है उन्हें। भगवान ने यह सजा दी है उन्हें। अंजना ने निगाहें उठाकर कमल के चेहरे की ओर देखा। वह यह सब बड़ी गंभीर मुद्रा में और बड़े विश्वास से कह रहा था, जैसे वह उसी घराने का सदस्य हो और उनके दुख दर्द और उलझन को समझता हो। वह फिर अपने आप बोल उठा, मुझे पूरा विश्वास है, उनसे मिलने के बाद आपकी विचारधारा भी बदल जाएगी। जिन लोगों ने आपको कल ठुकराया था, आज आपको सिर आंखों पर बिठाएंगे। आज अगर आप उनकी अमानत को लिए यहाँ तक ना आती तो उनका जीवन असह्य हो जाता। सहसा बादलों में बिजली चमकी और उसकी भयानक कड़क से वायुमंडल कांप उठा। ऐसा लगा जैसे बादल फटकर किसी पहाड़ की चोटी को निगल गया है। वह डर गई। थोड़ी देर के लिए शांति छा गई, जिसे तोड़ा राजीव की आवाज़ ने। बादलों की गड़गड़ाहट से उसकी नींद खुल गई थी। उसके रोने की आवाज़ सुनकर वह तेजी से भागती हुई शयन कक्ष में चली गई और राजीव को उठाकर गोद में छिपा लिया। अंजना की गोद मिलते ही राजीव का रोना कम हो गया। पास ही दूध की बोतल रखी थी, उसमें कुछ दूध भी था। अंजना ने वह बोतल उसके मुंह से लगा दी। वह चुस्कियां भरने लगा और चुप हो गया। इस स्तब्धता में अंजना को ऐसा आभास हुआ कि भय के कारण उसके दिल की धड़कन तेज हो गई है। बादलों की गरज, बारिश और तूफान का जोर सुनकर उसके बदन में कुछ अजीब सी झंझनाहट सी हो रही थी। उसे यह सोचकर जितना ढाढ़स बंधा था कि कमल के आने से उसकी आबरू बच गई, उतनी ही उसकी घबराहट इस बात से बढ़ गई कि कमल उसके ससुराल वालों को और पूनम के पति को अच्छी तरह जानता है, लेकिन वह स्वयं इससे ज़्यादा कुछ नहीं जानती थी कि शेखर की मौत डलहौसी की घाटियों में हुई, एक जीप की दुर्घटना में। वह इन्हीं विचारों में खोई बैठी रही। राजीव दूध की कुछ चुस्कियां भरकर फिर सो गया। सहसा एक आहट ने अंजना को चौंका दिया। सामने घर का नौकर खड़ा था। खाना तैयार है बीबी जी। कमल बाबू कहाँ हैं? खाने की मेज़ पर आपका इंतज़ार कर रहे हैं। नौकर चला गया। अब वह क्या करे? जिन प्रश्नों से बचने के लिए वह कमरे में आ छिपी थी, वे उसके सामने फिर से आ खड़े हुए। अब वह खाने से इनकार कैसे कर सकती थी? बच्चे को सावधानी से बिस्तर पर लिटा दिया और उस लिहाफ उड़ाकर बाहर चली गई। नौकर ने ठीक कहा था, कमल खाने की मेज पर बैठा उसकी प्रतीक्षा कर रहा था। वह सिर को दुपट्टे से ढांपे मेज के पास पहुंच गई। कमल ने उठकर उसके लिए कुर्सी आगे कर दी। वह धीरे से केवल धन्यवाद कह सकी और चुपचाप कुर्सी पर बैठ गई।
तुरंत ही नौकर ने मेज पर खाना लगा दिया। कमल डोंगा उठाकर जैसे ही अंजना की प्लेट में सब्जी डालने लगा, उसने उसका हाथ थाम लिया और बर्तन अपने हाथ में लेकर खाना परोसने लगी। आप यहाँ अकेले रहते हैं? नहीं तो घर है, नौकर है, चारों ओर भांति भांति के जानवर हैं। मेरा मतलब है अभी तक आपने अपना घर नहीं बसाया, शादी नहीं की? शादी का नाम सुनते ही कमल के चेहरे की लाली पीलाहट में बदल गई। वह मौन हो गया और चुपचाप खाना खाने लगा। अंजना को लगा जैसे उसने उसका निरादर किया हो। वह अपनी बात पर पछताने लगी और वह भी चुपचाप खाना खाने लगा। आप मेरी बात से बुरा मान गए। कुछ देर बाद अंजना ने बड़े नम्र स्वर में पूछा। नहीं, दरअसल शादी से मुझे नफरत है। ऐसे बंधनों में बंधकर इंसान अपनी आज़ादी खो बैठता है। अब आप ही सोचिए ना, शादी करके आपने क्या सुख पा लिया? भरी जवानी में विधवा हो गई। जिंदगी भर एक बच्चे की जिम्मेदारी, दुनिया भर के ताने और और आप ठहरे मर्द, आप ऐसा सोच सकते हैं, लेकिन नारी जीवन तो ऐसे ही बंधनों का योग है। प्यार, ममता और कर्तव्य ये ना हो तो नारी जीवन खोखला हो जाता है। कमल ने उसकी बात सुनी और सिर उठाकर उसकी आंखों में झांका। उनमें एक अनोखी चमक छिपी हुई थी जिसने उसकी धारणा को अर्थहीन बना दिया था और वह एक हारे हुए खिलाड़ी की तरह अधिक बहस नहीं कर सका। इधर अंजना ने यह बात कह तो दी थी, परंतु उसके हृदय के भीतर छिपा हुआ झूठ फिर से उसे डसने लगा था। वह चुपचाप खाना खाने में लीन रही। कभी कभी नजरें उठाकर वह उस खिड़की की ओर देख लेती थी जिस पर बरसात के गिरते छींटे बढ़ते ही जा रहे थे। दोनों खाना खा चुके। रात काफ़ी बीत चुकी थी। अब सोने का समय था। कमल ने अपने शयन कक्ष में अंजना का बिस्तर बिछवा दिया और वह स्वयं अपने अध्ययन कक्ष में जा सोया। कमल की इस थोड़ी सी भेंट से वह बड़ी प्रभावित हुई थी। वह अपने आप को उसके करीब समझने लग गई थी। इस नई जगह उसे नींद तो नहीं आ रही थी, लेकिन मानसिक शांति अवश्य मिल गई थी। एक मुद्दत के बाद वह अपने दिलो दिमाग में एक चैन सा महसूस कर रही थी। यह एक छोटा सा घर था, हर चीज़ ढंग से सजी हुई थी। यह सब कुछ देखकर अंजना अपनी कल्पनाओं के संसार में खो गई। उसे याद आया कि उसके सपनों में भी एक ऐसी दुनिया ने जन्म लिया था जिसे औरत का स्वर्ग कहना चाहिए, लेकिन वह सपना साकार नहीं हो सका। उसके जीवन में एक अवसर अवश्य आया अपना संसार बसाने का, मगर वह अवसर उसके हाथ से निकल गया और उस दुनिया का पोषक, उसका दूल्हा उसे मिलने से पहले ही बिछुड़ गया। इसके बाद अंजना को उस पिशाच का ख्याल आया जिसने पल भर में उसके विश्वास को छिन्न भिन्न कर दिया था। बनवारी ने उसके जीवन को ऐसा मोड़ दिया कि वह कहीं की नहीं रही। इस निर्मम घटना के स्मरण से उसका हृदय ग्लानि से भर उठा। उसके दिल को एक धक्का सा लगा और हृदय की पीड़ा आंसू के रूप में उसके पलकों पर आकर थर्राने लगी। आज वह जीवन सागर में हिचकोले खाती हुई एक ऐसी नौका थी जिसकी अपनी कोई मंजिल नहीं थी।
उसका भाग्य लहरों के उन रेलों में छिपा हुआ था जो उसे धक्के देकर किसी अनजानी मंजिल की ओर ले जा रहे थे। रात बीत गई। सूरज निकलने से पहले ही अंजना नैनीताल जाने के लिए तैयार बैठी थी। नौकर बच्चे के लिए दूध ले आया था और अब नाश्ता बना रहा था। अंजना ने बच्चे को दूध पिलाकर बाहर दालान में खेलने के लिए बिठा दिया और स्वयं बंगले के आसपास के दृश्य देखने लगी, जो रात के भयानक अंधेरों से छुटकारा पाकर उजाला हो चुका था। वर्षा के बाद मौसम खिल उठा था। प्रातः का प्रकाश धरती से आकाश तक फैल गया था और इसमें भीगी हरियाली बड़ा मनोहर दृश्य उपस्थित कर रही थी। चिड़ियों की चहचहाट ने अंजना के हृदय की बेचैन तरंगों में भी आशाओं की लय भर दी और कल तक जो दुनिया उसे स्याह और भयानक लग रही थी, आज बड़ी हृदयग्राही नजर आने लगी। उसकी निगाहें घूमती फिरती अचानक उस गैरेज के पास जा पहुंची जहां कमल अपनी जीप खड़ी का हुड खोले गाड़ी का तेल और पानी चेक कर रहा था। एक प्रतिमा की भांति अडिग वहीं खड़ी वह उसे निहारती रही। कमल ने हुड बंद किया और निगाहें उठाईं। दोनों ने एक दूसरे को देखा और अधरों पर मुस्कान बिखर गई। वह अपना हाथ पोंछता हुआ अंजना की ओर बढ़ आया। हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। अंजना ने झिझकते हुए उसका स्वागत किया। कहिए, रात कैसी कटी? जी, वह चौंक पड़ी। मेरा मतलब था नई जगह, नया वातावरण, नए लोग, ऐसे में नींद आई या नहीं? कुछ समय सोने में और कुछ जागने में कट ही गया। शायद आंधी तूफान और वर्षा के शोर ने सोने नहीं दिया। इतने में घर का नौकर रामू नाश्ता लिए आ पहुंचा। अंजना ने अपनी बात अधूरी छोड़ दी और कमल के लिए चाय बनाने लगी। वह पास पड़ी कुर्सी खींचकर नाश्ता करने बैठ गया। अंजना का जी सवेरे सवेरे कुछ खाना नहीं चाह रहा था। कमल ने मजबूर किया। उसने तनिक धीमे स्वर में कहा, बस एक प्याली चाय पीऊंगी आपके साथ। अंजना ने चाय का पानी अपनी प्याली में उड़ेला और उसमें चीनी दूध मिलाने लगी। एक रात साथ क्या रहे, लगता है बरसों पुरानी मुलाकात है, चाय की चुस्की भरते हुए कमल ने कहा। अंजना के ओंठ प्याली के किनारे जैसे चिपक कर रह गए। उसने कनखियों से कमल की ओर देखा जो तेजी से मुंह चला रहा था। सोचती हूँ आपका यह एहसान कैसे उतारूंगी। एक ढंग है, कमल ने बड़ी गंभीरता से कहा। क्या? वह चौंक उठी। जिस घर में आप जा रही हैं वह शेखर की मौत के बाद वीरान हो गया है। उसे फिर से आबाद कर देना, भले ही अपनी खुशियों को कुचलना पड़े, लेकिन उस घर की खोई हुई बहार को लौटा देना। शायद शेखर के माँ बाप इस भुलावे में कुछ दिन और जी जाएं। अंजना ने देखा कि यह सब कहते हुए कमल की आंखों में आंसू आ गए। वह भावुकता में बह गया। अंजना ने एक तरह से इस बात का वादा करते हुए कहा, आपको उनसे इतनी हमदर्दी है, मुझे मालूम नहीं था। कमल ने डबडबाई आंखों से अंजना की ओर देखा।
वह तनिक रुककर फिर बोली, उनकी सेवा तो मेरा धर्म है, मेरी आराधना है। मैं कोशिश करूंगी कि उनका दिल कभी दुखी ना हो। इस घर की इज्जत अब मेरी इज्जत है। अंजना इससे अधिक और कुछ न कह सकी और जल्दी जल्दी चाय पीकर अंदर चली गई। कमल चुपचाप बैठा नाश्ता करता रहा और सोचता रहा कि उसने यह सब कुछ अंजना से कहकर अच्छा किया या बुरा किया, लेकिन वह किसी नतीजे पर ना पहुंच सका। अंजना जब कमरे में पहुंची तो उस समय घर का नौकर राजीव को लिए बगीचे में खड़ा था और उसे पालतू कबूतर दिखा रहा था। वह भी खिड़की का सहारा लेकर उन्हें देखने के लिए खड़ी हो गई। कुछ देर बाद वहां से हटकर वह सामने के बुक शेल्फ के पास आई और कुछ किताबें निकालकर देखने लगी। अधिकतर कविता की पुस्तकें थीं और हर किताब पर कमल का नाम लिखा हुआ था। खरीदने की तारीख भी लिखी हुई थी। इससे एक बात का पता चल गया कि कमल को कविता अध्ययन का बड़ा पुराना शौक है। दाईं ओर अचानक कमल को देखकर वह बरबस झेंप गई। वह चुपचाप खड़ा उसे निहार रहा था। अंजना के हाथ में कविता की एक पुस्तक देखकर वह बोला, आपको भी कविताएं पसंद हैं क्या? जी, आपका शौक भी बहुत पुराना लगता है। कॉलेज के दिनों में था, लेकिन अब नहीं रहा। क्यों? जीवन की कठोरता का अनुभव जो हो गया, उसके बाद ये कोमल भावनाएं एक स्वप्न सी लगने लगी हैं। यह आपका भ्रम है। जीवन के कठोर अनुभव ही तो इसमें यथार्थ का रंग भरते हैं। इस यथार्थ में दर्द और जलन के सिवा और कुछ नहीं होता। जिस दिल में दर्द और जीवन में जलन ना हो वह क्या हुआ? कमल ने भर नज़र अंजना की ओर देखा। वह झेंप गई। उसकी घबराहट देखकर कमल मुस्कुरा पड़ा। अंजना ने तुरंत संभलकर धीरे से कहा, I am sorry. इससे पहले कि वह इस बारे में वह अंजना से बातें करता, वह दूसरे कमरे में चली गई और अपना सामान ठीक करने लगी। कमल ने जेब से सिगरेट निकालकर सुलगाया और उसी खिड़की के पास चला गया जहां से राजीव नजर आ रहा था और जो अभी तक उन कबूतरों का खेल देख रहा था। अध्याय छः। कमल ने ज्यों ही जीप गाड़ी लेक व्यू के सामने रोकी, अंजना का दिल धक धक करने लगा। उसने फाटक के बाहर लगी हुई तख्ती पढ़ी जिस पर पूनम के ससुर का नाम मोटे मोटे अक्षरों में लिखा हुआ था। कमल ने पहले उस दरवाजे की ओर और फिर अंजना की ओर देखा। वह और भी घबरा गई। कमल उसके चेहरे के भावों को परखता हुआ बोला, यही घर है लाला जगन्नाथ जी का। कुर्सी तो छिन गई उनसे, लेकिन अब तक लोग उनकी वैसी ही इज्जत करते हैं। अंजना ने स्वीकारात्मक ढंग से सिर हिलाया और फिर उस शानदार लौहद्वार की ओर देखा। उसकी बनावट और मजबूती देखकर उसे मालिक की मनोवृत्ति का कुछ कुछ अनुमान हो गया। कमल उसे वहीं रुकने के लिए कहकर अकेला फाटक की ओर बढ़ा। वह लालाजी को उनके जीवन की सबसे अनोखी भेंट देना चाहता था। उसने दरबान को फाटक खोलने का इशारा किया ही था कि अंदर से पालतू कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें आईं। उन आवाज़ों ने अंजना को भी कुछ भयभीत कर दिया, लेकिन वह संभल गई। नई जगह, नए लोग, न जाने उसे बहू मानने को तैयार भी होंगे या नहीं।
फाटक खुला। दो कुत्ते उछलते हुए आगे बढ़े और प्यार से कमल की टांगों से लिपटने लगे। उसने भी दोनों को प्यार किया और वे लौट गए। कमल जीप में लौट आया और उसे ड्राइव करके अंदर ले गया। जीप पार्लर में जा रुकी। सामने ही दालान में घर के मालिक लाला जगन्नाथ कुर्सी पर बैठे धूप सेकने के साथ साथ अखबार भी पढ़ रहे थे। उन्होंने अखबार से निगाहें हटाकर जीप की ओर देखा तो अंजना ने भी उनके चेहरे को तनिक ध्यान से देख लिया। यही हैं शेखर के बाबूजी, इस घर के मालिक, कमल ने जीप से उतरते हुए कहा। अंजना ने झट से सिर पर आंचल खींच लिया और राजीव को सीने से चिपकाकर अपने दिल की घबराहट कम करने का प्रयास करने लगी। जगन्नाथ ने जैसे ही कमल को पहचाना, उनका चेहरा गंभीर दमक उठा और वे उन लोगों का स्वागत करते हुए बोले, आओ आओ बेटे, आज सवेरे सवेरे यह सूरज इधर कैसे निकला? क्या ड्यूटी पर जा रहे हो? जी हाँ, आज ड्यूटी ही ऐसी थी कि सवेरे सवेरे ही घर से निकलना पड़ा। किधर की तैयारी है? कहीं की नहीं, यहीं आया था। किसी काम से? जी। कुशल तो है? वे घब, तने घबराकर बोले। बिल्कुल, एक खबर लेकर आया हूँ। आपके पास एक खुशी की खबर। वह क्या? उन्होंने अधीर होकर पूछा। आपकी बहू और पोता जीवित हैं। कमल, एक कांपती हुई आवाज़ उनके मुंह से निकली और हाथ में पकड़ा हुआ चश्मा उन्होंने झट से आंखों पर चढ़ा लिया। वे ध्यान से कमल को देखने लगे कि कहीं वह उनसे मजाक तो नहीं कर रहा है, लेकिन कमल के चेहरे पर थिरकती हुई हार्दिक प्रसन्नता की लहरों ने उन्हें इस बात का विश्वास दिला दिया कि वह उनसे सच कह रहा है। कुछ क्षण गुमसुम रहने के बाद उन्होंने खुशी से लहराकर पूछा, कहाँ है मेरी बहू? कहाँ है मेरी पूनम? जीप में। कमल, मेरे बच्चे, कहीं तो मुझसे मजाक तो नहीं कर रहा है? जगन्नाथ ने बड़ी गंभीरता से पूछा और उनका रुख बदलकर उस जीप गाड़ी की ओर देखा जिसमें से अंजना अभी अभी बाहर निकली थी। सफ़ेद साड़ी में लिपटी भोली भाली जवानी, गोद में बच्चा और माथे पर सुहाग की परछाइयाँ लिए हुए वह धीरे धीरे उनकी ओर बढ़ रही थी। गठिया के दर्द के कारण लालाजी मजबूर थे। वे अपनी लड़खड़ाती टांगों पर बड़ी मुश्किल से खड़े हुए और अपनी बहू के स्वागत के लिए दो कदम आगे बढ़े। सहारे के लिए उन्होंने अपनी छड़ी भी थाम ली। शोकातुर उस चांद सी सूरत को देखते ही उनकी आंखें डबडबा आईं। उन्हें लगा जैसे उनके जीवन के अंधेरे क्षितिज पर कोई प्रकाशमान तारा उदय हो गया हो। अंजना ने झुककर उनके पैरों को छुआ और उन्होंने बहू को गले से लगा लिया। उनकी आंखों से आंसुओं की झड़ी लग गई। उनकी मनस्थिति को समझते हुए अंजना की आंखें भी भर आईं। पहले उन्होंने बहू का माथा चूमा और फिर अपने पोते राजीव को। लाला जगन्नाथ के हाथों से छड़ी छूट गई। उन्होंने पीछे हटकर कुर्सी का सहारा लेना चाहा तो अंजना ने बढ़कर उन्हें अपने कंधे का सहारा दिया और कमल ने लपक कर उन्हें पकड़ लिया। दोनों ने दोबारा आराम से उन्हें कुर्सी पर बैठा दिया। उन्होंने बड़ी कामना भरी नज़रों से अपने कुल की इकलौती और आखिरी निशानी को देखा।
अंजना ने आगे बढ़कर राजीव को उनकी गोद में डाल दिया। वे खुशी के आंसू रोककर बच्चों की तरह तुतली जबान में बातें करते हुए खेलने लगे। शेखर की मां, जो पूजा के लिए भगवान की मूर्ति के सामने बैठी अपने पाप पुण्य का हिसाब लगा रही थीं, घर में कुछ आवाज़ों की भनक पाकर उस ओर आकर्षित हुईं। इतने में घर की नौकरानी रमिया ने आकर उन्हें पूनम बहू के आने की खबर सुनाई। फिर क्या था, शांति खुशी के मारे पागल हो गई। उन्हें लगा जैसे भगवान ने उनकी भक्ति से प्रसन्न होकर उनकी झोली वरदानों से भर दी है। अत्यधिक प्रसन्नता के मारे उनकी जुबान गुंग हो गई। वहीं बुत पनी बैठी रहीं। नौकरानी रमिया का सहारा लेकर किसी तरह उठी और बहू को देखने लगीं। वे जब बहू के सामने आईं तो अंजना को यह समझने में देर न लगी कि वही पूनम की सास है। उसने सास के पांव छूकर प्रणाम किया और गले मिलकर रोने लगी। शांति ने बहू को चुप कराने के बाद राजीव को अपने पति की गोद से ले लिया और उसे चूमने चाटने लगी। उनकी आंखों से बहते हुए खुशी के आंसुओं ने सबको विकलता से भर दिया। उन्हें तो ऐसा लगा जैसे उनका शेखर लौट आया हो। उनके अंधेरे दिल में ममता की किरणें फूट पड़ीं। नौकरानी रमिया बहू को अंदर ले गई और रंगा माली बहुरानी का सामान उतारने के लिए जीप की ओर बढ़ा। लाला जगन्नाथ और उनकी पत्नी शांति बार बार कमल के सामने अपनी कृतज्ञता प्रकट करने लगे। उन्होंने यह जानने के लिए कि पूनम कहाँ और कैसे मिली प्रश्नों की बौछार कर दी। अंजना घर के सदर हॉल के एक कोने में बिछे हुए सोफे पर जा बैठी। रमिया खुशी से दीवानी हुई उसके इर्द गिर्द चक्कर सा लगा रही थी। अंजना के कानों में अभी तक कमल की आवाज़ सनसना रही थी, जो बाहर बैठा रेलगाड़ी की दुर्घटना और उसके बाद की घटनाओं का विवरण बता रहा था। अंजना ने नजरें उठाकर घर के वातावरण को परखना शुरू किया। वह जल्द से जल्द इस नए वातावरण और अपरिचित लोगों तथा अन्य स्थितियों से परिचित होना चाहती थी। उनसे अलग होकर रमिया का साथ उसे अच्छा लगा। जो ही उसने रमिया की ओर नजरें उठाईं, उसे अपनी ओर घूर घूर कर देखते ही पाया। अंजना इससे रोमांचित हो उठी। अकस्मात रमिया की गंभीरता मुस्कुराहट में बदल गई और वह अपनी सुरीली आवाज में बोली, शेखर ने ठीक कहा था, पूनम का चांद है लाला जी की बहू। लेकिन अब तो इस चांद में एक गहरा दाग है। वह अपने मन मंदिर के देवता को खो बैठी है। हाँ हाँ बीबी जी, आप सच कहती हैं। पुरखों का कहना है कि किसी चीज़ से ज़्यादा मोह हो जाए तो वह हाथ से निकल जाती है। अंजना की आंखों में आंसू आ गए। रमिया अपनी कही बात पर पछताने लगी। अपनी समझ में उसे बहुरानी का दिल दुखाया था, लेकिन बहुरानी ने उसकी बात का बुरा ना माना, बल्कि सच्ची बात कहने पर उसकी प्रशंसा की। थोड़ी ही देर में रमिया उससे घुल मिल गई। अंजना को मालूम हो गया कि रमिया दिल की बड़ी साफ है और बातूनी भी है। उसकी बातों को सुनते सुनते अंजना ने पूछा, तुम्हारे छोटे सरकार की कोई फ़ोटो यहाँ नहीं है क्या? है बीवी जी, लेकिन सामने नहीं रखी जाती। क्यों? उनका मुस्कुराता हुआ चेहरा देखकर माँ जी और बाबूजी रोने लग जाते हैं। ओ, उसने एक गहरी सांस लिया।
जी, तभी तो उनकी सब तस्वीरों को उन्हीं के कमरे में रखकर उसे बंद कर दिया गया है। अंजना ने घर के भूगोल को फिर से जांचना शुरू किया और बोली, कहाँ है उनका कमरा? वह रमिया ने उंगली के इशारे से उस जीने की ओर इशारा किया जो सीधा एक कमरे तक जाता था। उसके दोनों किवाड़ बंद थे, जैसे वह कमरा अपने में कोई गहरी और दर्दनाक दास्तान छिपाए हुए हो। अंजना चुपचाप उस कमरे की ओर देखने लगी। रमिया ने उसे फिर झंझोड़ा। जब से उनकी बुरी खबर मिली है, नौकरों के सिवा उस कमरे में कोई नहीं जाता। अंजना यह सुनकर परेशान सी हो गई और अपना दुशाला उतारकर आराम से बैठ गई। उसने रमिया से कहा कि हवा लग जाने से उसके सिर में हल्का हल्का दर्द होने लगा है। कहने की देर थी कि रमिया झट से उठी और चाय बनाने के लिए रसोई घर में चली गई। अंजना ने एक गहरा सांस लिया और अपनी जगह से उठकर कमरे में सजी हुई चीज़ों को देखने लगी। फिर वह धीरे धीरे उस जीने तक चली गई जो सीधा शेखर के कमरे की ओर जाता था। वह उसकी तस्वीर देखने के लिए बेचैन थी, लेकिन उसकी निगाहें कमरे के बंद दरवाजे से टकराकर लौट आती। उसमें ऊपर कमरे तक जाने का साहस नहीं था। इतने में ही किसी आहट ने उसे चौंका दिया। वह तुरंत पलट पड़ी। कमल उस घटना की सारी कहानी सुनाकर इधर आ रहा था। कैसी लगी यह जगह, ये लोग? घड़ी भर में क्या कह सकती हूँ। मैंने तो ऐसा सोचा भी ना था कि बाबूजी और माँ जी इतने आदर से स्वागत करेंगे। और यह ऊपरी स्वागत नहीं है, बल्कि वे दिल से तुम्हें चाहते हैं। इतने में शांति बच्चे को उठाए अंदर चली आई, क्योंकि बच्चे ने रोना शुरू कर दिया था। अंजना ने भरड़कर बच्चे को अपनी गोद में ले लिया और वह अंजना के सीने से लगते ही चुप हो गया। लो, बदमाश कहीं का, माँ से मिलते ही चुप हो गया। शांति ने खुशी के आंसू पहुंचते हुए कहा, बेटा किसका है? कमल बोला, हट, अच्छा बहू, अब आराम कर ले, बच्चे को भी दूध पिला ले। अच्छा माँ, अब जाता हूँ। कमल ने अंजना के चेहरे से निगाहें हटाकर माँ की ओर देखा और फिर रमिया की ओर, जिसने चाय की ट्रे लाकर मेज पर रख दी थी। एक कप चाय तो पीते जाइए, अंजना ने झिझकते हुए कहा, लेकिन कमल ने जल्दी का बहाना बनाकर इनकार कर दिया। शांति से रहा नहीं गया, बोली, पहली बार बहू ने कहा है, पीकर जाओ बेटे। अब कमल इनकार न कर सका। अंजना ने बच्चे को रमिया की गोद में दे दिया। वह उसे कमरे में रखे हुए खिलौने से बहलाने के लिए ले गई। अंजना प्यालों में चाय उड़ेलने लगी तथा माँ और कमल बुत बने उसकी ओर देखने लगे। अंजना ने एक प्याला माँ को और दूसरा कमल को दिया। माँ ने रमिया से बाबूजी के लिए एक कप बनाने को कहा। अंजना बोली, मैं जा रही हूँ। अंजना ने अपने लिए बनाया हुआ प्याला उठाया और बाहर चली गई। उसकी तत्परता देख माँ ने प्यार से कमल की ओर देखा। वह बोला, कितने बदकिस्मत थे आप लोग जिन्होंने ऐसी बहू को ठुकरा दिया था। ऐसा ना कहो बेटा, हमें बहुत बड़ी सजा मिल चुकी है इसकी। कमल ने माँ का दर्द समझा और चुप हो गया। माँ फिर बोली, शायद भगवान ने हमारी सुन ली है, जो हमारे बुढ़ापे का सहारा भेज दिया है। इधर अंजना चाय का प्याला लिए हुए बाबूजी के पास जा पहुंची। वे उसे देखते ही बोले, तुमने क्यों कष्ट किया बेटी? मुझे और अधिक लज्जित ना करो बेटी, यह सब मेरी नासमझी का नतीजा था जो मैंने लक्ष्मी जैसी बहू को ठुकरा दिया, तुम जैसी देवी को अपनाने से इनकार कर दिया। अब इन बातों को भूल जाइए बाबूजी, आप यूं समझ लीजिए कि आपने मुझे बहू नहीं माना था और अब बेटी मानकर अपनी छत्रछाया में रख लिया है। यह कहकर वह लौट आई। लाला जगन्नाथ की आंखों से मोटे मोटे आंसू ढलक पड़े। वे अपने दिल का दर्द कम करने के लिए अंजना के हाथ की बनी चाय के घूंट भरने लगे। कमल चला गया। रमिया बच्चे को लिए खिलौनों में मग्न हो गई। बाबूजी फिर अखबार पढ़ने लगे और माँ अपनी अधूरी पूजा पूरी करने के लिए फिर से भगवान की मूर्ति के सामने जा बैठी। अंजना ने संतोष की सांस ली और चुपके चुपके घर के चारों कोनों में चलने फिरने लगी। उसने एक मुद्दत के बाद आज आज़ादी का सांस लिया था। उसे एक प्रतिष्ठित सहारे की तलाश थी और वह उसकी पूनम ने अपनी मौत से पहले उसकी गोद में डाल दिया था। अंजना का सामान नौकरों ने शेखर के कमरे में रख दिया था। वह कमरा जो अभी तक वीरान और दीनहीन अवस्था में पड़ा था, वह फिर से बसने जा रहा था। जिस कमरे के अंधेरे ने घर के उजालों को निगल लिया था, आज वह अंधेरे में सिमटकर कहीं दूर छा छिपे थे। अंजना ना जाने क्या सोचकर सीढ़ियों पर चढ़ गई जो उस बंद दरवाजे पर जाकर खत्म हो जाती थीं। उसे ऐसा लगा जैसे वह सचमुच इस घर की बहू हो जो अब विधवा हो चुकी थी और इस घर की इज्जत और सारी जिम्मेदारियों का बोझ भाग्य ने उसके कंधों पर डाल दिया था। वह बंद दरवाजे के पास ठिठक कर रह गई। उसके दिल की धड़कन पहले से अधिक तेज हो गई। अंग अंग में एक कपकपाहट पैदा हो गई। वह उस दरवाजे के कमरे में प्रवेश कर रही थी जो कभी उसका सिरताज था, लेकिन उसने कभी उसे देखा नहीं था। वह उसकी विधवा थी, लेकिन जीवन का एक पल भी उसने उसके साथ रहकर व्यतीत नहीं किया था। वह कुछ देर यही सब सोचती रही और फिर उसने किवाड़ धकेल कर खोल दिया। कमरे का दृश्य सामने आते ही दिल की धड़कन पल भर के लिए थम गई। चलता हुआ सांस रुककर रह गया और वह फटी फटी नजरों से उस कमरे की वस्तुओं को निहारने लगी। अपने बोझिल कदम उठाते हुए वह अंदर आई। समुचित ढंग से सारी चीजें सजी हुई थीं। कमरा भी साफ था। ऐसा लग रहा था जैसे कुछ देर पहले वहां शेखर मौजूद था। वह धीरे धीरे उस खिड़की की ओर चली गई जिसे थोड़ी ही देर पहले नौकर खोलकर चला गया था। खिड़की का सहारा लेकर अंजना ने बाहर बिखरी पहाड़ियों पर नजर डाली। उन पहाड़ियों से घिरी हुई एक झील दूर तक फैली हुई थी। उसका स्वच्छ झिलमिलाता हुआ पानी बड़ा मनोरम दृश्य उपस्थित कर रहा था। अंजना को लगा जैसे ठंडी मधुर बयार उसके सूखे बालों को थपथपा रही हो, उसकी घुटी हुई सांस फिर से चलने लगी हो।
चिड़ियों की चहचहाहट, खुली हवा में उनकी उड़ानें उसमें नवजीवन का, का संचार करने लगीं। सहसा उसकी निगाहें सामने रेडियोग्राम पर रखे एक फोल्डिंग फ्रेम पर जाकर रुक गई। वह लपक कर उधर बढ़ी और उसे खोलकर देखा। यह फोटो शेखर का था, जो उसने कभी उस झील के किनारे किसी चट्टान पर बैठकर खिंचवाया था। गठीले बदन का सुंदर युवक, खिला हुआ चेहरा, मोहब्बत की रोशनी से चमकती हुई आंखें और निरंतर मुस्कानों से खिले ओठ, फिर न जाने विधाता ने इसे इस धरती से पर जीने का अवसर क्यों नहीं दिया। यह सोचते ही उसे पूनम का ख्याल आया, जो विरह की जलन से, चुभन से छुटकारा पाकर अपने पिया से जा मिली थी। उस बेचारी के भाग्य के दर्दनाक खेल की कल्पना करके अंजना की आंखों से आंसू बह निकले। सहसा एक आहट सुनकर उसने पलटकर देखा, सामने शांति खड़ी थी। मां को सामने पाकर वह झिझक सी गई। कांपते हाथों से उसने वह तस्वीर पुनः रेडियोग्राम पर रख दी और साड़ी के आंचल से अपने आंसू पहुंचने लगी। और कितने आंसू बहाएगी उसकी याद में बहू, यहाँ तो आंखों का पानी ही सूख गया है। यूं ही माँ जी उनकी तस्वीर देख ली, आंखें भर आईं। कोई औरत ही दूसरी औरत के दिल का दर्द पा सकती है बहू। अब उसकी सारी स्मृतियों को समेटकर अलमारी में बंद कर दे। ये ना सामने होंगी, ना तेरा दिल दुखी होगा। नहीं माँ जी, ये स्मृतियां तो मेरे जीवन का सहारा हैं। इन्हें बिसार दिया तो मैं एक पल भी न जी सकूंगी। अंजना ने कांपते हाथों से उस तस्वीर को दोबारा संभाला और अपने आंचल से साफ करके रेडियोग्राम पर रख दिया। शांति ने बहू की आंखों में दृढ़ निश्चय को जन्म लेते देखा और उसे भगवान के भोग का प्रसाद देते हुए बोली, बहू सच मानो तुम आ गई तो मेरे बेटे के जाने का गम भूल गया है। मैं भी भगवान से यही प्रार्थना करती हूँ माँ कि मुझ पर वे जो भी कुछ जिम्मेदारियां डाल गए हैं उन्हें मैं पूरी तरह से निभा सकूं। इन जिम्मेदारियों को बोझ न समझना बहू, हम तुम्हें फूलों की तरह अपने पास रखेंगे। तू अपने सारे दुख दर्द भूल जाएगी। माँ ने उसे असीस दी और चली गई। अंजना के दिल का बोझ हल्का हो गया। वह भय जो उसे दिन रात डस रहा था सहसा निकल गया। वे लोग जितने बारे में सोच सोचकर वह शंकित होती रही थी, इतने भले और सीधे होंगे ऐसा वह सोच भी नहीं सकती थी। सहसा उसके बदन में एक लहर सी दौड़ गई। उसने शीघ्रता से अपना सामान खोला और हर चीज अलमारी में सजाने लगी। पूनम के रेशमी जोड़े, जो अब केवल उसकी स्मृति के चिन्ह थे, इतनी सावधानी से संभालने लगी जैसे वे सब उसी के हों। वह अपनी दुनिया को भूलकर पूनम बन जाना चाहती थी। वह अंजना को भूलकर उन स्मृतियों को अपनाने के लिए तैयार हो गई थी जिनसे उसका कोई मतलब नहीं था। बरबस उसके हाथों में पूनम का वह जोड़ा और जेवरात आ गए जिन्हें पूनम ने अपने विवाह के अवसर पर पहना था। वह सुर्ख रंग का गोटेदार शादी का जोड़ा एक दुल्हन ही की कामना बनकर रह गया था।
उसे देखकर अंजना का दिल दहल गया। यथार्थ फिर उसके सामने आ गया। वह यथार्थ जो उसके अपने ब्याह से संबंधित था, वह जोड़ा जो दुल्हन बनकर उसने पहना था और जो उसके कलंक का कारण बनकर रह गया था। यह सोचकर उसने अपना मुंह अपने उन हाथों में छिपा लिया जिन पर मेहंदी का रंग तो उड़ चुका था, लेकिन कलंक की स्मृति अब तक उन लकीरों में छिपी हुई थी। अध्याय सात। जीवन के कुछ दिन और व्यतीत हो गए। धीरे धीरे अंजना का अस्तित्व मिटता चला गया और पूनम उस घर में निखरती चली गई। वह थोड़े ही दिनों में उस घर की दिनचर्या सीख गई। उसकी सारी इच्छाएं और कामनाएं दबकर रह गईं और वह शेखर की विधवा बनकर दिन बिताने लगी। यह एक विचित्र संयोग की बात थी कि जिस लड़की ने जिंदगी की बहारों को अभी तक छुआ भी नहीं था, उसे विवश होकर अपने दिल का पत्थर रखकर एक विधवा का रूप धारण करना पड़ा। दुनिया वालों के सामने तो उसकी सारी खुशियां वियोग और शोक में बदल चुकी थीं, लेकिन अंदर ही अंदर वह खुश थी। उसके हृदय को एक विचित्र ढाढ़स मिल गया था, अजीब शांति मिल गई थी। वर्तमान की प्रफुल्लित कल्पनाओं ने अतीत की परछाइयों को अपने भार तले छिपा लिया था। उसने मौत में जिंदगी की झलक देख ली थी। आज इस घर में वह आज़ादी की सांस ले रही थी। उसके सास ससुर पड़ोस में किसी का हालचाल पूछने गए हुए थे। उपवन की मखमली घास पर वह बच्चों की तरह नंगे पांव उछल कूद कर रही थी। अपनी आंखों पर दुपट्टे की पट्टी बांधकर वह अपने राजीव से आंख मिचौली खेल रही थी। राजीव उसे अलग छोड़कर स्वयं किसी पौधे के पीछे छिप जाता। अंजना अनजान सी बनी उसे खोजने दौड़ती और हर बार जानबूझकर उस पौधे को छोड़कर दूसरे किसी पौधे की ओट में झांकने लगती। इस पर राजीव अपने पौधे की ओट से निकलकर खुशी से ताली पीटने लगता। वह इसी खेल से अपना दिल बहला रही थी। सहसा वह ठिठक कर रुक गई। उसके चेहरे का एक रंग आकर चला गया। लाज के मारे उसका सारा बदन पसीना पसीना हो गया। उसने फौरन दुपट्टे से अपना सीना ढक लिया और कनखियों से उस व्यक्ति की ओर देखा जो राम जाने कब से खड़ा उनका यह खेल देख रहा था। कमल ने उनकी घबराहट का अनुमान लगाया और उसकी ओर आते हुए बोला, अरे ठिठक क्यों गई आप? यूं ही पागलपन सवार हुआ तो राजीव के साथ खेलने लगी। पागलपन क्यों? यह तो मन की तरंग है, इसे भला कौन रोक सकता है? यह बंधन, यह दुनिया, मेरा भाग्य, मैं इन रूढ़िवादी बातों को नहीं मानता। मैं तो यह जानता हूं कि मन के भावों को कुचलना पाप है। वह तो अब इतने दब गए हैं कि उनका उभरना संभव ही नहीं है। यह सच नहीं है। कमल की इस बात पर वह चौंक उठी और उसका इरादा भापने के लिए उसने अपनी निगाहें कमल की नज़रों से मिलाई। वह तनिक रुककर फिर बोला, अगर यह सच होता तो आज आपके चेहरे पर इतनी आभा कभी नहीं आती। चंचल मन आज फिर से बच्चों की तरह मचलकर यह आंख मिचौली नहीं खेलता। संसार वाले तो इसे पाप कहते हैं। वह किसी दुखीदारी के अधरों पर मुस्कान देखते ही आपे से बाहर हो जाते हैं। आप ठीक कहती हैं, विधवा से हर कोई सहानुभूति जताना तो चाहता है, लेकिन उसके हृदय की पीड़ा समझने का प्रयत्न नहीं करता।
वह चुप हो गई। विधवा शब्द क्या था? एक तीर था जो उसके सीने को छेद कर दिल में उतर गया था, लेकिन वह बेबस थी। विवश होकर उसने यह चुभन सहनी करनी पड़ी। जब उससे कोई बात ना बन पड़ी तो मध्यम स्वर में बोली, एक बात आपसे कहूँ? हाँ हाँ जरूर। मैं आपसे उम्र में छोटी हूँ, बार बार आप मुझे आप कहना अच्छा नहीं लगता। तो क्या कहूँ? कमल ने मुस्कुराकर पूछा। पूनम, केवल पूनम। रिश्ता उम्र से बड़ा होता है और रिश्ते में जो बड़ा हो उसका नाम लेकर पुकारना उसकी तौहीन समझा जाता है। नहीं, मैं नहीं समझूंगी। आपने मुझे केवल रिश्ते से नहीं जाना, बल्कि एक हमदर्द की हैसियत से जाना है। लेकिन सच्ची बात तो यह है कि जब कभी आप मुझे आप कहकर पुकारते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि जैसे आप मेरे दर्द को उभार रहे हैं। हूँ, यह बात है, तो फिर आज से ही हम आपको आपके नाम से पुकारा करेंगे, पूनम। उसके अधरों पर पूनम नाम आते ही वह मुस्कुरा दी, जैसे पूनम कहकर कमल ने उसे अपना सामीप्य प्रदान किया हो। दोनों की बात सुनता हुआ राजीव एक पेड़ के तने के पीछे छिप गया और मम्मी मम्मी चिल्लाकर उसे पुकारने लगा। अंजना की निगाह कमल से हटकर दूसरी ओर चली गई और वह चुपके चुपके सरकती हुई उस पेड़ के पास जा रुकी जिसके पीछे राजीव छिपा खड़ा था। अंजना ने लपक कर उसे पकड़ लिया। वह चिल्लाने लगा। अंजना ने उसे बाहों में लेकर सीने से भींच लिया। दोनों का प्यार देखकर कमल ने मुस्कुराकर राजीव के गाल पर चुटकी ले ली। राजीव अंजना की गोद से उतरकर दूर भाग गया। बचपन भी कितना अनमोल है, ना कोई फिक्र ना कोई चिंता, जिधर मुंह उठाया चल दिया। मेरा तो यह अनमोल सहारा है। सच बात तो यह है कि गाड़ी की दुर्घटना में इसे अगर कुछ हो जाता तो मैं एक पल के लिए भी जीवित ना बचती। और जीना भी किस लिए था? इंसान या तो अपने भविष्य के लिए जीता है या अपने प्यार के लिए। कमल की इस बात ने एक बार फिर उसे परेशान कर दिया। उसे प्यार की याद दिलाकर उसने उसके दिल का दर्द बढ़ा दिया। दिल की गहराइयों में दबी मोहब्बत की चिंगारियां फिर उसके बदन को फूंकने लगीं। उसके हृदय की विकलता को समझते ही कमल ने बात बदल डाली और पूछने लगा, बाबूजी कहाँ हैं? वे और माजी पड़ोस में किसी बीमार का हालचाल लेने गए हैं। हाँ, एक बात कहना तो मैं भूल ही गया पूनम। क्या? वह टैक्सी ड्राइवर पकड़ा गया। कब? दो रोज पहले। और कमाल की बात यह है कि वह टैक्सी ड्राइवर का रूप भरे हुए था। असल में वह इस इलाके का नामी डाकू है अब्दुल्ला, जिसकी पुलिस को एक अरसे से तलाश थी। यह सुनकर अंजना डर सी गई। उस ड्राइवर का भयानक चेहरा उसके सामने आ गया और वह चुपचाप खड़ी हैरत से कमल के चेहरे की ओर झांक देखने लगी। कमल उसके दिल की बात समझ ना सका। बोला, क्या सोच रही हो? अगर आप समय पर ना पहुंचते तो ना जाने क्या हो जाता। मैं तो यह सोच रहा हूं कि अगर अब्दुल्ला ना होता तो हमारी मुलाकात इतनी रोचक कैसे बनती।
रोचक शब्द पर वह फिर टुकर टुकर देखने लगी। वह झेप गया और अपनी सफ़ाई में कहने लगा, मेरा मतलब उस जंगल की मुलाकात से था। यहाँ तो हो ही जाती इस घर में, लेकिन फिर हम एक दूसरे के लिए अजनबी से रहते। जब भी लालाजी की आवाज़ ने कमल को आकर्षित किया। वे पड़ोस से लौट आए थे। कमल आँखों के इशारे से ही अपने दिल की बात अंजना को समझाकर सदर हॉल की ओर बढ़ चला। अंजना देर तक वहीं खड़ी उसे देखती रही। उसकी बातों में आज कितनी मिठास थी। जब कभी कमल उसे पास आता है तो ना जाने क्यों उसे आभास होने लगता जैसे उसकी ज़िंदगी की कोई कमी पूरी हो गई हो, और जब वह चला जाता तो फिर से वही कमी उभर आती और वह उदास हो जाती। रोचक शब्द बार बार उसके कानों से टकराने लगा। एक क्षण के लिए उसके दिल में एक गुदगुदाहट सी हुई और दूसरे ही क्षण वह यथार्थ के साक्षात्कार से कांप उठी। वह एक विधवा है, एक बच्चे की माँ है, उसके लिए किसी पर पुरुष में दिलचस्पी लेना भी पाप है। फिर उसकी नज़रें उस हरी भरी घास पर दौड़ गईं जहाँ राजीव घर के माली से खेल रहा था। वह अंदर जाने के लिए मुड़ी। जो ही उसने पिछवाड़े के दरवाजे से निकलकर जीने पर कदम रखा, उसे बाबूजी की आवाज़ सुनाई दी। वे कमल से कह रहे थे, बहू का कदम घर में क्या पड़ा कि तुमने भी हफ्तों में दो बार सूरत दिखानी शुरू कर दी, वरना हफ्तों सरकार को फुर्सत ही नहीं मिलती थी। नहीं चाचा जी। अरे सच कहते डरता क्यों है? शांति बड़बड़ाई। घर में कोई बातचीत करने वाला हो, कोई पूछने वाला हो तो कोई आए, आपके पास आकर क्या करे? अखबार की रोजाना की खबरों के सिवा आपके पास है ही क्या? बाबूजी बीवी के पक्ष लेने पर हंस दिए। कमल ने भी इस अवसर का फायदा उठाया और शांति की बात की हामी भर दी। कहने लगा, सच चाची जी, बहू के आ जाने से घर में रौनक आ गई है। आपको ऐसा महसूस नहीं होता क्या? राजीव की चहचहाहट ने इस सूने घर के सूने और दुखी जीवन को सुखद बना दिया है। अंजना अधिक देर वहाँ नहीं रुकी। वह धीरे धीरे उन सीढ़ियों पर चढ़ गई जो उसके कमरे तक जाती थीं। कमल के शब्द दूर तक उसके कानों में गूंजते रहे। उसने कमरे में आते ही उन आवाज़ों पर किवाड़ बंद कर दिए जो नीचे से आ रही थीं। जरा सी देर में फिर सन्नाटा छा गया। शेखर का कमरा उसकी ज़िंदगी का आईना बना हुआ था। चारों ओर मौत की सी खामोशी छाई थी। वह वातावरण जो सदा उसे शांति प्रदान करता था, उसे मानसिक बल देता था, आज उसके दिल की धड़कनों से खेलने लगा। बार बार उसके मन में एक ही सवाल उठता था, कहीं कमल की यह हमदर्दी उसके दिल की बेचैनियों का कारण न बन जाए। ज्यों ज्यों वह ऐसा सोचती, उसके दिमाग की नसें फटने सी लगती। अंग अंग में एक विचित्र सी कंपन का आभास होने लगा। उसके हाथ पांव बर्फ जैसे ठंडे पड़ने लगे। उसने शेखर से बढ़कर उस रेडियोग्राम का सहारा लिया जिस पर शेखर की तस्वीर रखी थी, लेकिन वह शेखर की निगाहों का सामना न कर सकी। उसे लगा जैसे वह उसे सचमुच पूनम समझकर घृणा से देख रहा है। वह उसकी आराधना पर शंकित हो उठा। वह उन निगाहों की ताब न ला सकी। उसने झट से उस तस्वीर को उलट दिया और वहां से हटकर उसने अपनी अलमारी के पट खोले।
वह अपना जोड़ा बदलने के लिए कपड़े उलटने पुलटने ही लगी थी कि पूनम और शेखर के ब्याह का फोटो निकल आया। उसने उसे निकालकर भर नज़र देखा। उसमें भी शेखर की नज़रें उस पर संदेह कर रही थीं। ना जाने किस उलझन की लपेट में आकर उसने उस तस्वीर के टुकड़े टुकड़े कर दिए। वह शायद पूनम के कल्पित अस्तित्व को भी मिटा देना चाहती थी। जब उसने तस्वीर के उन टुकड़ों को अपनी मुट्ठी में बंद किया तो पूनम के शब्द फिर उसके कानों में गूंजने लगे। वह फिर अपना वचन दोहराने लगी। उसी ने जीवन को नया रूप दिया था। वह उसे उसकी जिम्मेदारियां समझाने लगी। वह शेखर की विधवा है, अंजना मर चुकी है, अब वह उसके बच्चे की माँ है। इतने में दरवाजे पर किसी आहट ने आकर उसकी मानसिक उथल पुथल को समाप्त कर दिया। उसने जल्दी से मुट्ठी में लिए हुए तस्वीर के उन टुकड़ों को पास रखी एक डिबिया में बंद कर दिया। फिर पलटकर जो देखा तो शांति उसके सामने खड़ी थी। आइए माँ जी, यहाँ अकेली बैठी क्या कर रही हो? कुछ नहीं माँ जी, हाँ सोच रही थी यह सब जेवरात आपके हवाले कर दूं, कोई इधर उधर ना हो जाए। अंजना ने तुरंत बात पलट दी। उसकी इस बात पर माँ मुस्कुराती हुई बोली, जब तू इन्हें सुरक्षित नहीं रख सकती तो भला मैं क्या रखूंगी, फिर यह तुम्हारी चीज़ है, तुम ही संभालो। लेकिन मैं जानती हूँ, लेकिन यही औरत की पूंजी होती है जो भगवान बुरा वक्त ना लाए सहारा बनती है। माँ ने जेवरों की ओर देखते हुए कहा। सहसा उसकी नज़रें एक हार पर जा रुकीं। सोने की इस पतली और सुंदर सी जंजीर में एक लॉकेट लगा हुआ था। उसकी उंगलियों ने उसे टटोला और फिर वह लॉकेट खोल दिया। अंजना ने जैसे ही उसमें जड़ी शेखर की तस्वीर देखी उसे एक धक्का सा लगा। वह सांस रोककर एक नज़र में उसे और दूसरी नज़र से माँ को देखने लगी। माँ बेटे की भोली सूरत को एकटक देखती जा रही थी। उसकी आंखों में आंसू उतर आए थे, लेकिन उसने उन्हें बहने नहीं दिया। माँ के दिल का दर्द वह जान गई, इसलिए उस दाहक स्तब्धता को समाप्त करते हुए वह बोली, यह उन्होंने दिया था पिछले बरस मेरे जन्मदिन के अवसर पर। हूँ, जानती है यह उसे कहाँ से मिला? शांति ने मुस्कुराहट के साथ पूछा। हूँ, मैंने उसे भिजवाया था अपने पति से चोरी, तेरे लिए। जी, उन्होंने भी यही कहा था कि माँ जी ने भेजा है, लेकिन मैंने सोचा मेरा दिल रखने के लिए कह रहे हैं। तू तो ऐसा सोचेगी ही, हमने अपना विश्वास जो खो दिया था तुझे ठुकरा कर। नहीं माँ जी, मैंने कभी ऐसा नहीं सोचा था। मुझे विश्वास था कि एक ना एक दिन नफरत की यह दीवार टूट जाएगी, हमारा मेल मिलाप हो जाएगा। लेकिन मुझे क्या पता था कि यह मिलाप मेरी दुर्भाग्य की छाया में होने वाला है। और अंजना की आंखों में आंसू उमड़ आए। नहीं बहू नहीं, ऐसे विचार मन में क्यों लाती हो? विधाता के आगे किसी की नहीं चलती, होनी को कोई टाल नहीं सकता। माँ ने अपने आंचल से अंजना के आंसू पोंछ डाले। जब माँ ने उसके गले में वह जंजीर पहनानी चाही तो अंजना ने इनकार कर दिया। माँ ने जिद की, लेकिन जब वह फिर इनकार करने लगी तो माँ ने झट से वह जंजीर उसके गले में डाल दी। सिंगार करना और बात है बहू, यह तो निशानी है उसकी।
जब अंजना कुछ न कह सकी और विवश होकर जंजीर को गले में पहन लिया, वह अपने आप को शेखर के लगाव से जितना भी दूर ले जाने का प्रयास करती थी, उतना ही वह उसका पीछा करता था और पास आता जा रहा था। कभी कभी वह सचमुच अपने आप को शेखर की बेवा समझने लग जाती थी, अनदेखे और कल्पित पति की विधवा, बिना जने बच्चे की माँ, और फिर वह एक विधवा के कर्तव्य और जिम्मेदारियों को निभाने लगती। माँ ने उसके गले में पड़े लॉकेट की ओर भरपूर नज़रों से देखा तो उसके बेचैन दिल को जैसे अचानक चैन आ गया। फिर वह जाते जाते सहसा रुककर बोली, लो, जिस काम से आई थी वह तो भूल ही गई। क्या माँ, तुम्हारे ससुर जी का हुक्म हुआ है कि वे आज फिर सूप पिएंगे, तेरे हाथ का बना हुआ। दो चार दिन तूने उनकी आवभगत क्या की कि अब हर रोज फरमाइशें होने लगीं। तो क्या हुआ माँ जी, मेरा तो सौभाग्य है कि वे मेरे हाथ की बनी चीज़ें पसंद करते हैं। पसंद ही नहीं करते बल्कि चटकारे ले लेकर मुझे ताने देते हैं कि ज़िंदगी भर मैंने कुछ नहीं सीखा। अब तू उनके लिए जल्दी से सूप बना ला, वरना मेरी जान को आफत में डाल देंगे। माँ की बात सुनकर अंजना के दिल में गुदगुदी सी हुई और वह रसोई घर की ओर चली गई। तो दोस्तों, इस प्रकार kati patang उपन्यास का पहला भाग समाप्त हुआ। आशा करता हूँ आपको यह उपन्यास अवश्य पसंद आ रहा होगा। तो यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे चैनल पर जाकर गुलशन नंदा जी, रानू और राजवंश, गोपाल राम गहमरी आदि जी के उपन्यास सुनिए, क्योंकि ये उपन्यास अब बहुत ही दुर्लभ हैं और आपको और कहीं नहीं मिलेंगे। और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।